Hello students, welcome back to channel Dinesh sir live study. आप मेरे साथ सीख रहे हैं One Shot Lectures. ऑलरेडी मैंने एट चैप्टर्स के One Shot Lectures दे दिए हैं। मैथ्स टू के अंदर फाइव चैप्टर हो चुके हैं, मैथ्स वन के अंदर थ्री चैप्टर हो चुके हैं। मैथ्स टू के अंदर अगला जो चैप्टर आज हम लेने वाले हैं वन शॉट के अंदर Probability Distribution। बहुत डर लगता है बच्चों को इस चैप्टर से, लेकिन अगर आपने मेरा जो बेसिक लेक्चर देखा होगा इस साल जो मैंने दिया है आप लोगों को लॉकडाउन के अंदर, इसका जो पहला लेक्चर था इस चैप्टर का, ऑलरेडी मैं पूरे चैप्टर्स कंप्लीट कर चुका हूँ। ट्वेल्थ का न्यू सिलेबस जितना भी आपका फिफ्टीन चैप्टर है सब मैंने पढ़ा दिया है। ओके, स्टार्टिंग के चैप्टर तो कंप्लीटली डिलीटेड सिलेबस भी पढ़ाया था, एंड वाले जो चैप्टर उसमें डिलीटेड टॉपिक्स नहीं पढ़ाया। तो अगर आप आज का ये लेक्चर देख रहे हैं, कौन सा Probability Distribution One Shot Lecture by me, तो आपको ये एक ही लेक्चर के अंदर पूरा चैप्टर रिवाइज हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि इसका पूरा एकदम बेसिक बताओ ना सर, एकदम शुरू से बताओ ना, प्रोबेबिलिटी क्या होता है, नाइन टेंथ में अच्छे से नहीं किया, इलेवेंथ में नहीं किया, बताओ ना, बताता हूँ ना बेटा, डिस्क्रिप्शन में जा बेटा, लिंक है Probability Distribution का बेसिक लेक्चर। अगर वो लेक्चर देख लिया ना, तीस चालीस मिनट का है, तो ये पूरा का पूरा जो चैप्टर ना तुमको ऐसे लगेगा यार इतना ईजी चैप्टर और मैं इतना डर रहा था। ठीक है, तो पहला जो लेक्चर है वो जरूर देखें। और अभी मैं पूरे चैप्टर का समरी दूंगा आपको, और मैं बताऊंगा कि इस चैप्टर में क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, क्या क्या डिलीट हो गया है। ट्वेंटी ट्वेंटी वन के बच्चों के लिए इस साल बहुत सारी चीज़ें डिलीट हो गई है, वो मत पढ़ना, काफ़ी कम चीज़ें पढ़ना है। ओके, और जो पढ़ना है उसमें कंसेप्ट क्या है, क्वेश्चन क्या आएंगे, फॉर्मूले क्या लगेंगे। तो चलो आओ स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग देखते हैं चैप्टर की समरी। समरी देखने के लिए यहाँ पर जो हमने चैप्टर आज लिया है वो तो आप जान ही गए, चैप्टर नंबर सेवन है, Probability Distribution है। ओके, One Shot Lecture है अपना, ठीक है, थोड़ा सा एडजस्ट कर दिया जाए। तो ये जो One Shot Lecture है इसकी समरी पहले लेते हैं हम लोग पूरे चैप्टर की, कि पूरे चैप्टर में है क्या। तो पहला जो टॉपिक है वो है रैंडम वेरिएबल। ओके, यहाँ पर रैंडम वेरिएबल यानी आपको पहले जानना है कि रैंडम वेरिएबल्स क्या होते हैं। ओके, बेसिक लेक्चर मेरा आपने देख लिया है अगर, तो आपको ये सब बहुत अच्छे से आता होगा। दूसरा जो इसके अंदर देखना होगा, जो ये रैंडम वेरिएबल है इसका आर और वी मिलके आर वी लिखेंगे शॉर्टकट में, this will be called random variable. तो उसके टाइप कौन कौन से हैं, रैंडम वेरिएबल के टाइप कौन कौन से हैं, तो दो टाइप होते हैं, discrete random variable and continuous random variable. Okay, उसके बाद हमें सीखना है Probability Distribution of discrete random variable, यानी जो आपने ये देखा है रैंडम वेरिएबल, इसका जो पहला टॉपिक है, टाइप है डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल, उसके उसका Probability Distribution कैसे बनाना या लिखना।
फिर आपको करना होगा प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन यानी पीएमएफ, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर तो आपको क्वेश्चन आएगा ही आएगा, दो या तीन मार्क का एक क्वेश्चन पीएमएफ के ऊपर आएगा। मैं अभी सब बताऊंगा, पहले आपको समरी दे रहा हूं मैं कि इस चैप्टर में आपको करना क्या है। <clears throat> अगला है क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन जो होता है सीडीएफ। ओके, पीएमएफ के बेसिस पर सीडीएफ होता है। अभी जो अभी हमारा जो ये साल का सिलेबस उसमें से सीडीएफ डिलीट हो गया है, फिर भी मैं आपको बताता हूँ आगे क्या है। फिर फाइनली टॉपिक होगा expected value and variance of random variable and standard deviation of random variable. Okay, इतने टॉपिक जो मैंने अभी आपको बताए इस फुल समरी में चैप्टर के, वो एक्सरसाइज 7.1 के टॉपिक्स है। ओके, इस चैप्टर के अंदर दो एक्सरसाइज है, 7.1 एंड 7.2। तो ये 7.1 के अंदर इतना है, इतना पढ़ना है। इसके बाद की बात करेंगे नेक्स्ट जो एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज 7.2, उसमें कौन कौन से टॉपिक है बच्चों देखो, probability distribution of continuous random variable, probability of density function यानी PDF and cumulative distribution function CDF, जो भी मैंने पीछे भी बताया। तो ये सब 7.2 में है। अभी आपको जो मैं बता रहा हूं कि चैप्टर नंबर 7 Probability Distribution, ध्यान से देखना मैं क्या बता रहा हूं। इसके अंदर एक्सरसाइज 7.1 है, एक्सरसाइज 7.2 है इन, और इसके बाद मिसलेनियस एक्सरसाइज है, मिसलेनियस एक्सरसाइज 7 है। अब इसके अंदर हुआ क्या है आपको बताना चाहूंगा कि यहां पर ये जो एक्सरसाइज 7.2 आप देख रहे हैं, एक्सरसाइज 7.2 is deleted. Exercise 7.2 क्या हुआ है, डिलीट हो चुका है बच्चों। एक्सरसाइज 7.2 नहीं पढ़ना है। यहाँ पर जो मैं टॉपिक्स बता रहा हूँ 7.2 के, कौन सा टॉपिक है, probability distribution of continuous random variable नहीं पढ़ना है, probability of density, probability density function ये भी नहीं पढ़ना है, पीडीएफ, और यहाँ पर जो सीडीएफ है ये भी नहीं पढ़ना है। तो क्या पढ़ना है उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्या नहीं पढ़ना है। तो ये जो एक्सरसाइज 7.2 नहीं पढ़ोगे, आपको करना क्या है, एक्सरसाइज 7 पॉइंट जो 1 है सिर्फ यही कर लो, बस इसी में से क्वेश्चन आएंगे। ओके, और मिसलेनियस एक्सरसाइज के भी कुछ क्वेश्चन चाहिए तो रिवीजन कर सकते हो, क्योंकि होता क्या है यहाँ पर <clears throat> ये दोनों जो एक्सरसाइज है उसी के क्वेश्चन मिसलेनियस में होते हैं। अगर आप करते हो तो अच्छी बात है, नहीं तो यहाँ पर एक्सरसाइज 7 पॉइंट जो मैंने बताया वो आप कंप्लीटली कर लो। तो आओ चलो फिर से पीछे चलते हैं, 7.1 में क्या था, ओके डिटेल में देखेंगे, पहले समरी देख रहे थे हम। तो ये जो चैप्टर है हमारा चैप्टर नंबर 7 Probability Distribution, इसके अंदर जो पहले आपको मैं रैंडम वेरिएबल अब बताता हूँ क्या होता है, उसके टाइप्स बताता हूँ, डिस्क्रीट क्या होता है, कंटिन्यूअस क्या होता है। फिर PDF, probability distribution of discrete random variable हमें देखना। अच्छा यहाँ पर ये भी बता दूं कि ये जो डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल का प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन ये जो है ये हमें सीखना है, और यहाँ पर जो कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल है ये जो है ये हमें नहीं सीखना है, ये हमारे सिलेबस में इसके ऊपर क्वेश्चंस नहीं आएगा। समझ में आ रहा है? सो इसको भी मैं डिलीट करता हूँ। समझाओगे नहीं क्या? अरे समझाऊंगा, रुकना भाई, समझाऊंगा उसको, लेकिन उसके ऊपर एग्जाम्पल्स नहीं आएंगे, ठीक है। तो ये याद रखना। फिर पीएमएफ और ये सीडीएफ भी तो जो मैंने बताया कि सीडीएफ नहीं करना है, ओके। सीडीएफ है 7.1 में भी क्वेश्चन नहीं है बट टॉपिक है ये, ओके। एक्सपेक्टेड वैल्यू और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखो यहाँ पर जो क्वेश्चन आएंगे आप लोग को, मैं समरी बता रहा हूँ उस हिसाब से बता रहा हूँ कि जो क्वेश्चंस आएंगे एक्सपेक्टेड वैल्यू एंड वेरिएंस, ये जो है एक्सपेक्टेड वैल्यू को इस तरह से ई एक्स बोलते हैं, इसको मीन भी बोलते हैं। एक्सपेक्टेड वैल्यू को हम मीन भी बोलते हैं। तो मीन ये इस तरह से हो गया, वेरिएंस को इस तरह से डिनोट करते हैं और स्टैंडर्ड डेविएशन को इस तरह से बोलते हैं, या तो एस डी लिखते हैं। तो भाइयों इसमें से एक क्वेश्चन आएगा, इंपॉर्टेंट पूछते हो ना, आपको इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ कि ये जो टॉपिक है इसका एक क्वेश्चन आएगा और ये जो पीएमएफ है, पीएमएफ से रिलेटेड एक क्वेश्चन आएगा, ओके। तो इस तरह से ये जो चैप्टर है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो मैंने बताया इतने में से एक एक क्वेश्चन आएगा। तो अभी ये फुल समरी हो गई। आओ चलो अभी इसके बारे में सब डिटेल में मैं आपको बताता हूँ। आओ कंटिन्यू करते हैं। अब देखते हैं कि रैंडम वेरिएबल और उसके टाइप्स क्या होते हैं। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल क्या होता है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। Probability Distribution टेबल, इसी के ऊपर पूरा खेल है। ओके, ये अगर आप टेक्स्ट बुक में पढ़ने जाओगे ना कंफ्यूज हो जाओगे बच्चों। अच्छा, सबसे पहले तो बता दूं ये चैप्टर फाइव मार्क्स का है। कितने मार्क का चैप्टर है? Five marks with option, option के साथ फाइव मार्क्स है। ओके, यानी दो क्वेश्चन इसके अंदर से आने के पूरे चांसेस है, तीन मार्क के और दो मार्क के। अब देखो रैंडम वेरिएबल ये समझने की कोशिश करो। मान लो आपके पास सिक्का है, कॉइन है, कॉइन आ गया मेरे पास। देखो मान लो आपके पास इस तरह से कॉइन है। ओके, अब ये टेंथ में आपने सीखा था कि जो प्रोबेबिलिटी चैप्टर कॉइन हेड या टेल, हेड या टेल, कॉइन सीखा था आपने, हेड टेल को किस तरह से यूज करना है। तो समझो हमारे पास कॉइन है, अब दो कॉइन है समझो इस तरह से, इस तरह से दो कॉइन्स है। ओके, दिख रहा है ये, ये लो इस तरह से दस का कॉइन है भाई। ओके, तो इसके ऊपर आपको पता है हेड और टेल होते हैं। एकदम बेसिक में जाने वाला नहीं हूँ, ऑलरेडी अगर आपने मेरा प्रीवियस लेक्चर देखा है, बेसिक लेक्चर, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, देख लेना। तो यहाँ पर जो चीज़ें चाहिए वो बताऊंगा। तो इसको अगर आप उछालते हो इस तरह से, अब ये सिक्का गिर गया, दूसरा सिक्का लेते, इस तरह समझो दो कॉइन उछाला मैंने, तो इसमें क्या आएगा, दो कॉइन टॉस किया तो या तो दोनों पे हेड आएगा या दोनों पे टेल आएगा, या एक पे हेड इस पे टेल, या इस पे हेड इस पे टेल, ऐसे कुछ आएगा। तो अभी इसमें रैंडम वेरिएबल क्या है, ओके, तो वो देखेंगे हम लोग।
तो देखो यहाँ पर जो हमारा सैंपल स्पेस आ रहा है, दोनों हेड या पहला हेड दूसरा टेल, पहला टेल दूसरा हेड और दोनों टेल, इस तरह से चार ऑप्शन आएंगे। तो यहाँ पर क्या होता है कि कोई भी हमने अभी जो ये कॉइन उछाला ना, इसको क्या बोलते हैं, रैंडम एक्सपेरिमेंट। क्या बोलते हैं, रैंडम एक्सपेरिमेंट। और जितने भी पॉसिबल आउटकम्स होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं, सैंपल स्पेस, एस बोलते हैं। ओके, अभी यहाँ पर जो आउटकम्स है हम लोग क्या करेंगे कि एक्सपेक्टेशन रखेंगे कि भाई मैंने कॉइन उछाला है ना तो मुझे हेड ही मिलना चाहिए, तो उस हेड को पकड़ के चलेंगे, टेल को ध्यान ही नहीं देंगे। जैसे कि एग्जाम्पल दे रहा हूँ, हेड कितनी बार आ रहा है, हेड यहाँ पर एक भी बार नहीं आया तो हेड जीरो आया। हेड कितनी बार आया, एक बार आया, हेड एक बार आया, यहाँ तो हेड दो बार आया, वाओ। तो ये हम ध्यान दे रहे हैं, टेल कितनी बार आया उससे मतलब नहीं। एक एग्जाम्पल दिया। दूसरा केस कि अगर किसी ने बोला नहीं नहीं बाबा हेड मेरा दुश्मन है, मुझे टेल ही चाहिए, तो अगर एक ऐसा क्वेश्चन है जिसमें सिर्फ टेल की बात की जाए, जिसमें सिर्फ टेल को कंसिडर किया जाए, तो टेल कितनी बार आया वो गिनना है। एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ कॉइन के हिस्से, बाकी बहुत सारे रैंडम एक्सपेरिमेंट होते हैं, डाइस थ्रो करना, कार्ड ड्रॉ करना, अच्छा पर्सन्स है, कमिटी वगैरह क्या क्या रहता है दुनिया भर के। ओके, तो समझो यहाँ पर कि मैं बोलता हूँ कि नंबर ऑफ हेड जो एक्स है, इसको मान लेता हूँ कि एक्स क्या है, नंबर ऑफ हेड्स, कि कितने हेड्स हमें मिल रहे हैं, कितने हेड्स हमें मिल रहे हैं। तो नंबर ऑफ हेड्स को हमने एक्स किया, तो ये जो एक्स का नंबर होगा, एक्स कितना है, जैसे कि यहाँ पर एक्स की वैल्यू कितनी हो सकती है, नंबर ऑफ हेड यहाँ पर कितना है, नंबर ऑफ हेड टू है, यहाँ पर वन है, यहाँ पर वन है, और यहाँ पर हेड कितना है, एक भी नहीं है भाई, तो ज़ीरो। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, रैंडम वेरिएबल। ये जो एक्स है, ये एक्स मतलब जो भी नंबर ऑफ हेड लिया है वो रैंडम वेरिएबल होगा। यहाँ पर रैंडम वेरिएबल का नंबर कितना है, टू वन वन ज़ीरो, तो हम ऐसे लेंगे टू या तो वन या तो ज़ीरो, जो वन दो बार है तो एक बार लेना। तो ये रैंडम वेरिएबल होता है। रैंडम वेरिएबल यानी हमने जो कंसिडर किया उसका नंबर काउंट करना। अब ये रैंडम वेरिएबल दो टाइप्स के होते हैं बच्चों, एक होता है डिस्क्रीट, अभी जैसे बताया था, और एक होता है कंटिन्यूअस। कंटिन्यूअस ये दो कैसे रैंडम वेरिएबल है, ध्यान से देखो। आरवी मतलब रैंडम वेरिएबल। देखो डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल मतलब क्या होता है कि एक ऐसे हम रैंडम एक्सपेरिमेंट करेंगे या ऐसे नंबर्स को काउंट करेंगे जो फाइनाइट है, जिनको गिन सकते हैं। अभी टेक्स्ट बुक का डेफिनेशन नहीं बताने वाला हूँ यहाँ पर, आपको नॉर्मल सीधी सादा भाषा में आपको समझाऊंगा कि डिस्क्रीट मतलब क्या होता है, जिसको हम गिन सकते हैं, और कंटिन्यूअस मतलब क्या होता है, जिसको गिन नहीं सकते।
यानी बहुत ज़्यादा होंगे, इन्फिनाइट होंगे। एक आ, पहले तो एक एग्जांपल लेता हूँ, घर के एग्जांपल। आपके घर में जो फैन का रेगुलेटर होता है, पंखे का जो हवा होता है कम ज़्यादा करते हैं, तो एक रेगुलेटर गोल जैसे घुमाएंगे ना पंखे का रेगुलेटर, जिससे पंखे की स्पीड कम ज़्यादा करते हैं, तो एक अगर गोल वाला किसी के घर में होगा तो उसको आप खट खट, पुराना जो होता था ऐसे घुमाओगे तो आवाज़ आता है, स्टेप होते हैं उसमें वन टू थ्री फोर इस तरह से, उसमें क्या होता है स्टेप्स होते हैं। और अभी जो नए मॉडल्स के रेगुलेटर आते हैं ना, वो स्मूथ गोल घूमते हैं, ऐसे गोल घुमाओगे ना तो गोल घूमेगा, फिर गोल घूमेगा, मतलब स्टेप्स नहीं होते, खट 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 नहीं होता। तो जो डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल मैं बता रहा हूँ वो क्या था, स्टेप बाय स्टेप था। जो मैंने बताया ना कट कट वन टू थ्री, वो डिस्क्रीट था, स्टेप बाय स्टेप था। कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल जो मैंने पंखे का बताया रेगुलेटर, वो क्या था, कंटिन्यूअस, वो स्मूथली ऐसे घूम रहा है गोल गोल, फिर फा, फास्ट हो गया पंखा, फिर उल्टा घुमाओगे तो पंखा स्लो होते जाएगा, कहीं रुकेगा नहीं, मतलब स्टेप्स नहीं। तो ये एक तो एक एग्जाम्पल था कि डिस्क्रीट और कंटिन्यूअस क्या होता है। या रैंडम वेरिएबल में क्या है, रैंडम वेरिएबल मतलब ये जो एक्स की वैल्यूज आ रही है अगर वो फाइनाइट आ रही है और काउंटेबल आ रहा है जिसको हम गिन सकते हैं। एग्जाम्पल एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पर कि समझो कि मैं लेता हूँ number of childrens, number of children, एक एग्जाम्पल ले रहे हैं कि आपके आस पड़ोस में हर एक घर में अगर आप सर्वे करते हो तो देखोगे किसी के घर में दो बच्चे हैं, किसी के घर में एक है, किसी के है ही नहीं, किसी के चार हैं, कहीं पूरी टीम है। ओके, तो अगर आप ये देखते हैं इस तरह से तो ये काउंटेबल है। किसी के पास ऐसा हुआ क्या ढाई बच्चे हैं, सवा तीन बच्चे हैं या इन्फानाइट बच्चे हैं, ऐसा तो नहीं होगा ना। तो ये जो रैंडम वेरिएबल्स होंगे ना इस टाइप के जो काउंटेबल है और फाइनाइट है, उसको हम बोलेंगे डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल। समझ गए ना, सीधी भाषा में बता रहा है। कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल क्या होगा, कंटिन्यूअस एक एग्जाम्पल हम लोग देते हैं कि समझो कि वेट ऑफ चाइल्ड, अभी वही बच्चा है, समझो कोई एक बच्चा है उसका वेट, अलग अलग बच्चों के वेट, एक ही बच्चे का नहीं, अलग अलग बच्चों के वेट, तो किसी का वेट ऐसे आ सकता है 5.2 केजी, छोटा बच्चा समझो 5.23 केजी, इस तरह से 5.233 केजी, 6.23 केजी, मतलब क्या है कि एक रियल वैल्यूज का सेट मिलेगा। यहाँ पर अगर देखते जाओगे तो 5.2 है, 5.23, 5.233, 5.234, मतलब इन्फिनाइट आ जाएंगे उसके अंदर ही, डेसिमल के बाद बहुत कुछ आ रहा है। तो ये ऐसे को हम बोलते हैं continuous. Example height of a tree, कोई एक पेड़ है उसका हाइट है, तो समझो हाइट है 2 मीटर, तो 2.1 मीटर भी हो सकता है कोई हाइट पेड़ का, 2.12 मीटर। अब पॉइंट के बाद कितना भी आते जाएगा ना, ऐसे एग्जाम्पल्स को हम क्या बोलते हैं, कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल। तो ये टाइप आपने देख लिए। अब यहाँ पर मैं बहुत डिटेल में ये लेक्चर नहीं ले रहा हूँ, अगर आप डिटेल में बेसिक देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वो जरूर देखो। लगभग 2 लाख बच्चे जो है देख देख चुके हैं, एक लाख अस्सी हज़ार के ऊपर हुए थे, अभी वो हो भी गए होंगे। तो आप देखो इतने बच्चों ने वो बेसिक देखा, बहुत उन्होंने अच्छा प्यारा कमेंट भी किया है एंड एकदम बेसिक से मैंने बताया। यहाँ पर मैं सिर्फ इस चैप्टर को एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से समझा रहा हूँ कि किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे और हर एक चीज़ का मीनिंग क्या है। तो रैंडम वेरिएबल एंड इसके टाइप्स देख लिए। अब यहाँ पर हमें देखना है कि प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल क्या होता है और प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन क्या होता है। ओके चलो, तो प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, ये एक बार सीख लो, फिर इसके बाद पीएमएफ सीखा तो पीएमएफ क्या होता है। देखो बेटा, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल मतलब क्या है समझो। अभी मैंने जो एग्जांपल लिया था, चलो इस एग्जांपल को वापस पकड़ते हैं, जो एग्जांपल हमने लिया था, जो यहाँ पर इस एग्जांपल के हिसाब से ना मैं आपको एक टेबल बना के दिखाता हूँ। देखो यहाँ पर हमने क्या देखा, एक मिनट फिर से लिखता हूँ। यहाँ पर दो, दो कॉइन टॉस किया था, दोनों हेड आया या एक हेड एक टेल आया, या पहले टेल बाद में हेड आया या दोनों टेल आया। तो यहाँ पर अगर ये देखेंगे यहाँ पर, तो ये दो हेड है, एक हेड एक हेड जीरो हेड। तो मैं आप देखो टेबल बना के दिखा रहा हूँ कि प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल क्या होता है। एक्स और पी एक्स, एक्स क्या है, रैंडम वेरिएबल है। What is X over here, X is random variable. So अब यहाँ पर रैंडम वेरिएबल सबसे छोटा कौन सा है, जीरो आ सकता है, या तो ये वन आ सकता है, या तो ये टू आ सकता है। समझ में आ रहा है? अब ध्यान से देखना। अब ये जो रैंडम वेरिएबल मैंने एक्स के फॉर्म में लिख दिया, मुझे क्या करना है, प्रोबेब मुझे करना है प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल करना है। तो प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन में टेबल में हम क्या करते हैं, टेबल ऐसे बनाते हैं, एज टेबल। ओके, पहले रैंडम वेरिएबल लिखेंगे हम लोग, जो भी रैंडम वेरिएबल्स क्या क्या आ रहे हैं, जीरो वन टू, ये जो काउंटेबल नंबर है ना, दो बार है तो एक बार लिखना, ओके, तीन बार चार बार कितने बार भी है तो एक बार ही लिखना। अब यहाँ पर उसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है। प्रोबेबिलिटी कैसे निकालोगे, देखो अभी यहाँ पर अगर किसी की प्रोबेबिलिटी निकाली जाए तो यहाँ पर देखो नम एन एस कितना है, एन एस, एन एस कितना है, वन टू थ्री फोर है। प्रोबेबिलिटी किसी एक इवेंट की निकालते थे, क्या करते थे, number of event A upon N S. याद आ रहा है टेंथ का मेथड। किसी भी इवेंट की प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए उस इवेंट के अंदर नंबर कितना है और उसको नंबर ऑफ सैंपल स्पेस से डिवाइड करते हैं। अब यहाँ पर जो हमारा one two three four, N S क्या है, फोर। किसी की भी प्रोबेबिलिटी अगर आपको निकालनी है तो अगर समझो ये जीरो है तो प्रोबेबिलिटी ऑफ जीरो निकालनी है तो जीरो कितनी बार है गिन लो, जीरो एक ही बार है ना, ये जीरो एक भी हेड नहीं, जीरो मतलब एक भी हेड, तो वन बाई फोर। तो यहाँ जीरो आने की प्रोबेबिलिटी क्या है, वन बाई फोर। समझ गए? नहीं समझे? आगे देखो, जैसे वन कितनी बार वन है, यानी कितनी बार हेड एक हेड आया है, तो ये दो बार है, एक ये एक ये, दो बार हेड है। सो वन आने की प्रोबेबिलिटी जो है वो कैसे निकालेंगे, तो वन कितनी बार आया है, दो बार, तो हम क्या करेंगे, probability of one is what, two times upon N S, नीचे हमेशा एन एस ही रहेगा फोर, So two upon four, two upon four को कट किया तो वन अपॉन टू, बेसिक है ये, वन अपॉन टू आया। अब टू कितने बार आया, यहाँ पर देखो टू हेड कितने बार आया, एक ही बार आया, तो एक ही बार आया अपॉन टोटल एन एस क्या है फोर। तो ये हो गया Probability Distribution Table। यहाँ पर जो मैंने आपको दिखाया बच्चों, ये ये जो है ना, ये Probability Distribution Table है। समझ में आया? सिर्फ इतना टेबल बनाओगे इसको बोलते हैं Probability Distribution Table। अब इसके बाद का जो एक कंसेप्ट है Probability Distribution Table के कि पीएमएफ क्या होता है, पीएमएफ क्या होता है बच्चों। पीएमएफ यानी प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन। ये जो Probability Distribution Table है, इस टेबल के अंदर ये जो प्रोबेबिलिटी होती है, इसके दो केसेस होते हैं। ये जो प्रोबेबिलिटी है इसको पी आई समझो, आई फॉर जीरो वन टू ये सब आई है समझो। ये जो प्रोबेबिलिटी है अगर ये जीरो के इक्वल या ग्रेटर है तो, दूसरा कि ये जो प्रोबेबिलिटी है P probability of random variable X इस तरह से, इसका अगर समीशन करते हैं, समीशन यानी टोटल, यानी ये सबको तीनों को टोटल करते हो और अगर वन आ जाता है, क्या आता है वन, चलो टोटल करके देखो, one upon four plus one upon two plus one upon four, मैंने किसको प्लस किया, ये जो प्रोबेबिलिटीज है इन तीनों को प्लस किया। क्या तीनों को प्लस करके वन आ रहा है क्या, चेक करो। देखो वन अपॉन फोर और one upon four two upon four, यानी वन अपॉन टू आ जाएगा। इसको और इसको पहले प्लस किया, दोनों का बेस फोर सेम था इसलिए इजी था। वन अपॉन फोर और one upon four two upon four, cut किया तो वन अपॉन टू, और ये one upon two, one upon two और one upon two, two upon two यानी वन, वन आ गया, आधा आधा एक होता है, समझ में आ गया। तो अगर ये दो कंडीशन फॉलो हो रही है किसी भी Probability Distribution Table के अंदर, ये जो प्रोबेबिलिटी है इसकी ये दो कंडीशन फॉलो हो रही है, तो इस Probability Distribution Table की इस प्रोबेबिलिटी को हम बोलेंगे ये प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन है। और इसके ऊपर एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा कि चेक करो कि दिया हुआ Probability Distribution Table ये पीएमएफ है या नहीं है। तो सीधी सी बात, दो चीजें चेक करना कि ये जो प्रोबेबिलिटी की वैल्यू है ये जीरो या जीरो से ग्रेटर होना चाहिए, माइनस में नहीं होना चाहिए। इसका बोलने का मतलब क्या है, what it wants to say, what it wants to say, probability should be greater than zero और इक्वल टू जीरो, मतलब निगेटिव नहीं होना चाहिए। यहाँ पर प्रोबेबिलिटी की कोई वैल्यू अगर निगेटिव है मतलब गई भैंस पानी में, मतलब कि प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन है ही नहीं। समझ में आया? तो ये एक बात, पहली बात। दूसरा कि ये जो प्रोबेबिलिटी की तीनों वैल्यूज है इसको प्लस करके वन आना चाहिए। अगर ये वन आ रहा है तो आप बोलेंगे यस ये प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन है, दोनों कंडीशन फॉलो हो रही है तो हम बोलेंगे प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन है। अगर इन दोनों में से एक भी कंडीशन फॉलो नहीं हो रही, अगर समझो कोई एक निगेटिव है, भले प्लस करने पर वन आ रहा है, भले उन तीनों का प्लस करने पर वन आ रहा है, बट एक भी निगेटिव है तो नहीं चलेगा, वो प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन नहीं है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है इस चैप्टर का जो आपको याद रखना है। प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन जो सेवन चैप्टर है मैथ्स टू का, एक क्वेश्चन पीएमएफ के ऊपर आने के फुल चांसेस है। अब यहाँ पर और एक इस तरह से आ सकता है कि कभी-कभी ये टेबल दिया रहेगा, वैल्यूज दी रहेगी और बोलेगा कि चेक करो ये पीएमएफ है कि नहीं। दूसरा क्वेश्चन को इस तरह से अगर तीन मार्क के लिए देता है तो पहले हमें प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन ये टेबल बनाने के लिए बोलेगा और फिर बोला जाएगा कि अब चेक करो ये पीएमएफ है कि नहीं। कर लोगे ना यार, टेबल बना देना। कैसे बनाएंगे सिखाता हूँ, एग्जाम्पल सिखाता हूँ, रुको। तो ये प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बनाने के बाद चेक करने के लिए जैसे मैंने बताया एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा ऐसा, तो आप इनकी जो प्रोबेबिलिटीज़ है वो देख लेना, निगेटिव नहीं है ना, बस फिर तीनों को प्लस करके वन आ रहा है ना, बस फिर पीएमएफ है। ओके, तो ये हो गया प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन और ये सारी चीज़ें। अभी देखो स्टार्टिंग में आ जाओ, क्या क्या था देखो। अच्छा ये जो 7.2 तो डिलीट है बाबा, ये नहीं पढ़ना, 7.2 मत करना। इस साल के बच्चे जो रिपीटर और इम्प्रूवमेंट वाले भाई आपको करना पड़ेगा, सॉरी टू से that, आपको करना पड़ेगा। हम्म, अब यहाँ पर यह मैंने करा दिया क्या, टाइप्स ऑफ रैंडम वेरिएबल करा दिया, डिस्क्रीट कंटिन्यूअस भी मैंने समझा दिया क्या है, उसके ऊपर ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं आएंगे, ठीक है, सब डिस्क्रीट के डिस्क्रीट के ऊपर ही रहेंगे। Probability Distribution क्या होता है ये मैंने आपको बता दिया। प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन पीएमएफ कब रहेगा वो भी मैंने आपको बता दिया। दो कंडीशन, प्रोबेबिलिटी की वैल्यू जीरो से ज़्यादा होनी चाहिए, यानी नेगेटिव नहीं होना चाहिए, और प्लस करने पे वन आना चाहिए। यही बहुत इंपॉर्टेंट है, पहले भी बोला मैं। अभी सीडीएफ के ऊपर, सीडीएफ क्या होता है वो भी बता देता हूँ। चलो पहले सीडीएफ बता देता हूँ, फिर एक्सपेक्टेड वैल्यूज, और मैं ज़्यादा आपको पकाने वाला नहीं हूँ because I know that you don't have time, आपके पास समय नहीं है यार, मेरे पास भी नहीं है, फटाफट बता दूँ तो अच्छा। अभी समझो कि यहाँ पर ये चीज़ है यार, आप इस चीज़ को लिखते जाओ ना तो अच्छा है, मेरा वन शॉट लेक्चर लिखा करो खुद से। अभी समझो इसी चीज़ को मैं ये करता हूँ, एक मिनट, हम्म, एक मिनट, ये मिटाता हूँ मैं, हाँ बेटा ये मिटा देता हूँ मैं, ये चीज़ें मिटा देता हूँ। चलो अरे यार जल्दी से मिट जा, हम्म, टेबल ही गया। चलो ठीक है, अभी यहाँ पर मैं आपको सीडीएफ बताने की कोशिश करता हूँ, ध्यान से देखना सीडीएफ क्या है। अभी देखो ये प्रोबेबिलिटी पीएक्स था, अभी क्यूमुलेटिव क्या होता है, अगर क्यूमुलेटिव डेंसिटी फंक्शन जो था वो मतलब क्या, ध्यान से देखना। ये जो Probability Distribution है यहाँ पर क्यूमुलेटिव हम बोल सकते हैं प्रोबेबिलिटी, वो क्या है देखो क्यूमुलेटिव प्रोबेबिलिटी यानी जो सीडीएफ से रिलेटेड है। तो ये जो Probability Distribution है अगर इसको क्यूमुलेटिव डेंसिटी फंक्शन बनाना है तो मुझे वही काम करना है। समझो कोई सैंपल स्पेस है, two coins are tossed and random variable is to take head, number of head को मैं समझ रहा हूँ, समझो इसका नंबर ऑफ टेल भी ले सकते हैं, बट क्वेश्चन में जो दिया होगा वो पकड़ना। Okay, so number of head random variable है तो जीरो हेड आ सकता है, वन या टू हेड। अगर समझो मैं तीन कॉइन टॉस करता हूँ तो जैसे मेरा ये कॉइन था, एक ही कॉइन था, ये मैंने ऐसे टॉस किया इस तरह से, समझो कि दो और तीन, तीन कॉइन टॉस किया तो क्या होगा, वो भी तो आपको पता ही है ना कैसे होगा। चलो बता देता हूँ, देखो कैसे करते हैं वो तो आपको पता है कि नहीं, रुको मैं बताता हूँ। तीन कॉइन अगर टॉस किया ना बेटा तो आपको क्या करना चाहिए इस तरह से, जैसे वो लॉजिक में करते हैं ना, चार बार हेड चार बार, अच्छा ट्रू और फॉल्स लिखते हैं, वैसे मैं इसमें प्रोबेबिलिटी में सिखाता हूँ बच्चों को। तीन बार अगर कॉइन टॉस हुआ ना तो चार हेड लिखो, चार टेल लिखो, फिर दो बार हेड लिखो, दो बार टेल लिखो, दो बार हेड दो बार टेल, फिर क्या करो एक हेड एक टेल, हेड या टेल, हेड या टेल, हेड या टेल, चलो ये टेल है भाई। तो अभी क्या करना है देखो, अगर थ्री कॉइन्स टॉस किए और मुझे बोला गया नंबर ऑफ हेड मेरा रैंडम वेरिएबल है, तो यहाँ पर थ्री हेड है, टू हेड, टू हेड और वन हेड, टू हेड, और ये समझो वन हेड, वन हेड और जीरो हेड। अब इसके लिए अगर मैं करना चाहूँ तो यही जो टेबल है इस टेबल के अंदर कर सकते हैं, जीरो वन टू थ्री है। ओके चलो इसको मिटाता हूँ मैं थोड़ा सा, इस टेबल के अंदर ही बताने की कोशिश करता हूँ। हम्म, हम्म, चलो अभी देखो मैं इसके अंदर ही आपको बताता हूँ। हम्म, जीरो, ध्यान से देखना, वन टू और three, number of three coins toss किया तो थ्री एट तक आ सकता है। अब प्रोबेबिलिटी कैसे निकालेंगे, जीरो कितनी बार है देखो, अच्छा यहाँ पे एन एस पहले निकाल लो, N S number of sample space क्या है, one two three four five six seven eight, N S eight है, यानी प्रोबेबिलिटी में हमेशा अपॉन एट आएगा। जीरो कितनी बार आया, नंबर ऑफ हेड जीरो, एक बार ऐसा आया है कि नंबर ऑफ हेड जीरो है, नंबर ऑफ हेड जीरो, तो ये जीरो पकड़ेंगे। जीरो कितनी बार आया है, एक बार आया है। जीरो कितनी बार आया है, ये जीरो, जीरो एक बार आया है, ओके एक ही बार जीरो, और कहीं जीरो है नहीं, तो ये वन अपॉन एट करना पड़ेगा। इसका प्रोबेबिलिटी क्या करेंगे, वन अपॉन एट ऐसे। अभी नंबर ऑफ हेड वन कितनी बार है, वन वन वन, देखो थ्री टाइम्स है, तीन बार जो है नम एक ही हेड आया है, ओके तीन बार आया तो थ्री अपॉन एन एस क्या है एट, अपॉन में हमेशा एट करो, अपॉन में हमेशा एट, एन एस होता है। अब ये टू नंबर ऑफ हेड दो कितने बार है, दो बार हेड कितने बार आया है, एक दो तीन, सो ये थ्री बाई एट। तीन हेड कितने बार आया तो एक ही बार है, तीन हेड एक ही है ये, सो एक बार आया है। तो इस तरह से ना मैंने दो कॉइन का बताया, तीन कॉइन का बताया। एक्स मतलब क्या, रैंडम वेरिएबल। अब ये हेड आना था, ऐसे टेल के लिए भी यही रहेगा, जीरो वन टू थ्री, एक बार जी टेल, एक भी बार टेल नहीं आ रहा है, यहाँ पर जीरो रहेगा टेल अगर बोलोगे तो, समझ में आ रहा है। तो क्वेश्चन में देखना हेड बोला है क्या टेल, तो zero one two three, three coin के लिए जीरो वन टू थ्री आ गया, उसके लिए प्रोबेबिलिटी आ गया। तो ये क्यूमुलेटिव प्रोबेबिलिटी क्या होता है, तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि देखो ये सब आपने किया हुआ था, संचयी बारंबारता या क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, इसमें ये वन अपॉन एट पहले लिख दोगे, फिर इसमें ये बाजू वाले को प्लस करते हैं, One upon eight plus three upon eight क्या हो जाएगा, फोर अपॉन एट, बाद में कैंसिल कर सकते हो। ओके, फिर ये जो फोर अपॉन एट है इसमें ये तीनों को प्लस किया, इसको इन दोनों के साथ इसको प्लस किया, ये फोर अपॉन एट और three upon eight seven upon eight, समझ गए। फिर इस देखो इसमें ये प्लस किया था, इसमें ये प्लस करना, सेवन अपॉन एट और one upon eight, seven plus one eight upon eight that is one. <clears throat> तो क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन जो होता है ना बेटा, जो मैं बता रहा था, अगर कभी आया तो ये याद रखो कि आप रैंडम वेरिएबल लेते हो, उसका प्रोबेबिलिटी निकालते हो और बाद में उसका क्यूमुलेटिव जो है प्रोबेबिलिटी निकालते हो इस तरह से। ओके, तो ये हो गया अपना जो लास्ट टॉपिक हम देख रहे थे वो <clears throat> एकदम शुरू में आ गए। अभी क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन हो गया। चलो आते हैं एक्सपेक्टेड वैल्यू यानी mean, variance of random variable and standard deviation of random variable. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके ऊपर जो एक क्वेश्चन आप पकड़ के चलो आएगा इन तीनों में से कोई एक टॉपिक के ऊपर, इसको मैं डिटेल में बताता हूँ। Expected value, variance, standard deviation. Expected value को अलग से एक नाम भी है जिसका नाम है मीन, यानी नॉर्मली हम लोग जो मीन निकालते हैं ना उसको ही अलग से एक्सपेक्टेड वैल्यू बोला गया है। एक्सपेक्टेड वैल्यू अगर आपने निकाल ली तो आप वेरिएंस निकाल लोगे, वेरिएंस निकाल लिया तो स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लोगे। करना कैसे है, तो सपोज कोई एक Probability Distribution है, जैसे हमारे पास था x, यहाँ पर x एक बना देता हूँ आपके लिए, ठीक है, समझने के लिए। सो, समझो यहाँ पर x is equal to और p x is equal to, एक Probability Distribution 0 1 2, वही दो कॉइन वाला समझो। <clears throat> 0 एक बार आया था तो वन बाई फोर, वन दो बार आया था टू बाई फोर, और ये टू एक बार था तो one by four. Two by four को हम कट करके वन बाई टू लिख सकते हैं, है ना। टू बाई फोर को कट किया तो वन बाई टू लिख दिया, है ना। हम्म, एक मिनट, टू अच्छे से लिखते हैं, ये इस तरीके से। अब ये एक Probability Distribution टेबल है और इसके अंदर अगर हमें बोला जाता है कि एक्सपेक्टेड वैल्यू निकालो यानी मीन निकालो तो कैसे करेंगे। तो सबसे पहले याद रखो ये जो प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स है, ओके, इसको हम क्या करेंगे, ये जो एक्स और प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स है <clears throat> यहाँ पर इसको आप समझोगे एक्स आई है, जो कैपिटल एक्स है उसको एक्स आई, और इसको क्या समझोगे कि प्रोबेबिलिटी ऑफ पी आई। अब यहाँ पर आई क्या है, आई जीरो है, या पहला समझ सकते हैं आई यानी पहला, आई दूसरा, आई तीसरा, इस तरीके से समझ सकते हो। ओके, अभी यहाँ पर एक्सपेक्टेड वैल्यू मीन कैसे निकाली जाए, उसको लिखते इस तरह से, E of random value x, इसको बोलते हैं expected value of random variable x. E मतलब एक्सपेक्टेड वैल्यू, इसका मतलब क्या होता है मीन। मीन को ही हम कैसे दिखाते हैं, ई एक्स मतलब क्या हो गया मीन याद रखो, अगर अभी कभी आपको बोला जाए कि मीन निकालना है, मतलब समझ जाना कि ई एक्स निकालना है, ठीक है। कैसे निकाला जाता है, तो यहाँ पर हम समीशन करते हैं, इसको बोलते हैं समीशन। जो डब्ल्यू होता है उसको मार के सुला दो, समीशन। समीशन मतलब होता है टोटल। आपने जो इंटीग्रेशन सीखा है ना, उसका और इसका मीनिंग सेम ही होता है, समीशन और इंटीग्रेशन, ओके, दोनों का मतलब होता है टोटल करना, थोड़े बहुत डिफरेंसेस है उसमें भी। अब समीशन किसका करना, ये जो एक्स आई और पी आई है ना, एक मिनट, हाँ थोड़ा मुझे जगह बनाना पड़ेगा। यहाँ पर एक्सपेक्टेड वैल्यू जो मैं बता रहा था, ये कैसे बता रहा था, समीशन। ये जो एक्स आई होता है और ये जो पी आई होता है, इनका मल्टीप्लाई करना। एक्स आई और पी आई का मैं क्या करूंगा, मल्टीप्लाई करूंगा। ये जो टेबल है इसको एक्सटेंड करना है मुझे। मैं क्या कर रहा हूँ, देखो ध्यान से देखना, ये जो एक्स आई और पी आई है उसका मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, एक्स आई पी आई इन दोनों का मल्टीप्लाई, और जो मल्टीप्लाई करने के बाद आएगा, अब ये समीशन के नीचे लिखना पड़ता है आई, आई यानी ये पहली वैल्यू वन से स्टार्ट होगी और यहाँ पर एन यानी लास्ट वैल्यू, इस तरह से लिखा जाता है फॉर्मूले का। तो ये जो एक्सपेक्टेड वैल्यू है, यहाँ पर इसको भी रफ कर दें, हम्म एक्सपेक्टेड वैल्यू यानी मीन निकालने के लिए आपको ये फॉर्मूला यूज करना है, बट इसमें एक्स आई और पी आई का मल्टीप्लाई करना है, तो मल्टीप्लाई कर लो, इस टेबल के अंदर एक कॉलम रो बढ़ा देना, एक्स आई यानी ये और पी आई यानी ये, इन दोनों वैल्यू को मल्टीप्लाई करो। Zero into one by four zero, zero upon any, zero into anything zero, one into one by two one by two आएगा, two into one by four तो टू से फोर कट जाएगा, वन बाई टू आएगा, ओके, इस तरह से। अब एक्सपेक्टेड वैल्यू क्या आ जाएगी, ई एक्स क्या आ जाएगी, ये जो हमारा फॉर्मूला था यहाँ से, जो एक, एक मिनट है वहाँ नहीं लिखते, इसी के नीचे लिखता हूँ, देखो हाँ, एक्सपेक्टेड वैल्यू क्या आ जाएगा, summation of X I P I. ये जो एक्स आई पी आई इसका अगर समीशन करेंगे तो इसका मतलब इसको तीनों को प्लस करना पड़ेगा, मतलब क्या, ये ऐसे लिख सकते हैं zero plus half plus half, ये आ गया आंसर। तो zero plus half plus half one plus zero one हो गया, यानी आपका इस क्वेश्चन का एक्सपेक्टेड वैल्यू क्या आया, वन आया। अब हर क्वेश्चन के लिए अलग अलग हो सकता है। ये जो प्रोबेबिलिटीज है, अगर आपको यही क्वेश्चन पूछा जाता है क्या ये पीएमएफ है, तो आप तीनों को प्लस करो, one by four one by four one by two हो जाएगा, one by two plus one by two one, तो ये वन आ रहा है, इसका मतलब वो पीएमएफ है। लेकिन अगर हमें बोला जाता है कि मीन निकालो, तो इस तरह से मीन निकालना बहुत आसान है बेटा। क्या करोगे देख लो, एक्सपेक्टेड वैल्यू जो मैं यहाँ पर बता रहा हूँ एकदम देख लो क्या करोगे। एक Probability Distribution टेबल बनाओगे, एक्स यानी रैंडम वेरिएबल और उसकी प्रोबेबिलिटी लिखोगे, बाद में इन दोनों का ही मल्टीप्लाई कर दोगे। एक्सपेक्टेड वैल्यू यानी मीन क्या होता है, ये जो एक्स आई पी आई है उसका समेशन, समेशन मतलब टोटल, ये तीनों को प्लस कर दोगे तो आगे एक्सपेक्टेड वैल्यू। अब अगला टॉपिक क्या है, वेरिएंस। तो वेरिएंस क्या होगा देखो एकदम, वेरिएंस, ध्यान से देखना, वेरिएंस होता है बेटा सिग्मा स्क्वायर, इसको ये भी जो है ये सिग्मा ही बोलते हैं इसको भी। क्या होगा देखो इसका फॉर्मूला, यहाँ पर आप क्या करोगे, ये जो है वेरिएंस is equal to, सबसे पहले expected value of, expected value लिखना था, मैंने सिग्मा लिख दिया, एक मिनट, हाँ एक ई लिखना है, expected value of x square, x square की expected value minus expected value of x, x की एक्सपेक्टेड वैल्यू का स्क्वायर। तो ये हो गया वेरिएंस का फॉर्मूला। क्या हो गया वेरिएंस। और एक बार आपने वेरिएंस निकाल दिया ना ये सिग्मा स्क्वायर, तो सिग्मा यानी क्या है स्टैंडर्ड डिविएशन, तो इसका स्क्वायर रूट निकाल लोगे तो ये आ जाएगा स्टैंडर्ड डिविएशन। तो सिर्फ आपको याद रखना है कि मीन कैसे निकालें, उसके बाद वेरिएंस मैं आपको बताने जा रहा हूँ कैसे निकालना है। वेरिएंस इस फॉर्मूले से निकालेंगे, ये एक फॉर्मूले से वेरिएंस अगर आ गया ना इस तरह से, तो इसका स्क्वायर रूट करोगे वेरिएंस का तो स्टैंडर्ड डिविएशन आ जाएगा। बड़ा आसान है, एकदम ईजी है। ओके, मैं बता रहा हूँ ना, बच्चे बोले यार आपको तो लग रहा है बड़ा आसान, अरे बेटा आपको भी लगेगा, आप देखो तो सही, एक बार ध्यान तो दे दो, बेसिक आपने देख लिया होगा तो बहुत आसान लग रहा होगा। अब कैसे किया जाए, तो देखो यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा कि ये जो है, चलो सिग्मा स्क्वायर ये निकालना है हमें, सिग्मा स्क्वायर, ओके, उसके लिए ये एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ एक्स आपको पता ही है, ई एक्स कितना है वन, इसी टेबल से, तो ये वन है तो ये वन का स्क्वायर हो गया, ई एक्स का स्क्वायर है तो वन का square, but expected value of x square तो पता ही नहीं है। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ कि थोड़ा सा जगह बनाना पड़ेगा मुझे, इसको मिटा देता हूँ, चलो हटो, हेडिंग हट जाओ, चलो। और मैं यहाँ पर क्या करता हूँ कि एक इसको मैं ऊपर की तरफ बढ़ाता हूँ, ऐसे तो नीचे बढ़ाना चाहिए आपको। मैं यहाँ पर ये जो x है ना इसका स्क्वायर लेता हूँ, एक्स आई का स्क्वायर, ये नीचे की तरफ एक्सटेंड करना, मैं इसी में कर रहा हूँ, समझा रहा हूँ आपको इसलिए। फिर क्या होगा, एक एक्स आई स्क्वायर क्या होगा, ये जो एक्स है इसका स्क्वायर, जीरो का स्क्वायर जीरो, वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर, ये आ गया। फिर ये क्या बोला है कि expected value of x square, देखो ध्यान से, expected value of x square, तो ये क्या आ जाएगा समेशन। देखो बेटा अगर सिर्फ ई एक्स निकालना होगा एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ एक्स, तो हम क्या लिखते हैं x I P I. Expected value of x square है तो आप क्या करोगे, एक्स आई का स्क्वायर इंटू पी आई, ये स्क्वायर है, समझ में आया, I starts from one to N, यानी कि ये जो एक्स स्क्वायर और पी आई का मल्टीप्लाई करना है। चलो ऊपर एक और रो बढ़ा देते हैं मल्टीप्लाई करते हुए, चलो मल्टीप्लाई करो, एक्स स्क्वायर और पी आई का मल्टीप्लाई करना है, x square into x square I into P I, यानी ये जो x square zero into one by four zero, one into one by two one by two, four into one by four one, है ना, फोर और वन बाई फोर का मल्टीप्लाई किया ना, मतलब एक्स आई स्क्वायर और पी आई का मल्टीप्लाई मैंने किया। अब ये कैसे आएगा, इसको कैसे निकालोगे, यहाँ से तीनों को प्लस करेंगे, समीशन मतलब क्या, टोटल जीरो हाफ और वन, तीनों को प्लस किया, zero plus half plus one, so zero और गया one on half three by two हो गया। तो expected value of x square क्या आया हमारा, यहाँ से अलग से निकाल लिया मैंने, वो आया थ्री बाई टू, तो यहाँ पर रख दो three by two, so three by two minus one का square one, so three by two minus one क्या हो गया, वन बाई टू है ना, टू वन टू, थ्री माइनस टू, वन बाई टू। तो ये क्या आया, वेरिएंस आया। इस वेरिएंस को हम ऐसे भी लिखते हैं, variance of x is equal to one by two, ऐसे लिखो या वैसे लिखो, ठीक है। अभी अगला जो टॉपिक था स्टैंडर्ड डिविएशन निकालना, इस तरह से सिग्मा। तो स्टैंडर्ड डिविएशन के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, जो वेरिएंस आया है उसका स्क्वायर रूट ले लो, जो वेरिएंस आया है या तो सिग्मा स्क्वायर आया, ये इसका स्क्वायर रूट लेना होता है, ये एक फॉर्मूला है। तो standard deviation is equal to root of variance, variance क्या है, वन बाई टू है, वन का स्क्वायर रूट वन, टू का रूट टू, तो ये स्टैंडर्ड डिविएशन है। तो इस तरह से बड़ा आसान है यार करना, एकदम ईजी है एकदम। आप Probability Distribution टेबल बनाओ, रैंडम वेरिएबल लिख दो, उसके अंदर प्रोबेबिलिटी उसकी लिख दो, और अगर सिर्फ मीन निकालना है तो एक्स आई पी आई से काम चल जाएगा, लेकिन मीन के बाद अगर वेरिएंस निकालना है तो expected value of x square निकालना पड़ेगा। इसके लिए आप एक्स आई पी आई और ये निकालने के बाद ये जो एक्स है इसका स्क्वायर भी नीचे लिख दो, एक्स स्क्वायर, और फिर इस एक्स स्क्वायर को इस पी के साथ मल्टीप्लाई करते हुए एक्स स्क्वायर पी निकालो, इसका जो टोटल है वो ई एक्स स्क्वायर दे देगा, और ये जो एक्स आई पी आई का टोटल आपको ई एक्स दे देगा। दोनों की वैल्यू रखोगे तो वेरिएंस आ जाएगा वेर एक्स, और इस वेर एक्स का अगर आप स्क्वायर रूट करते हो तो स्टैंडर्ड डेविएशन आ जाएगा। बस यही कंसेप्ट है, चैप्टर फिनिश, पूरा कंसेप्ट कंसेप्ट फिनिश हो गया। जितना मैंने अभी तक बताया ना इस लेक्चर के अंदर, अगर आपने सुन लिया है तो आपका चैप्टर हो गया पूरा तैयार। दो क्वेश्चन फिक्स है यहाँ से, एक पीएमएफ वाला question, okay, probability distribution table बना के, ओके, और दूसरा जो मैं अभी ये सब बता रहा था एक्सपेक्टेड वैल्यू, मीन, वेरिएंस और स्टैंडर्ड डेविएशन, इसमें से इस टॉपिक से क्वेश्चन आएगा। बस पाँच मार्क का चैप्टर है भाई, पाँच मार्क जेब का है, जाने मत देना। ओके, टॉप करना भी आसान है, पास होना भी आसान है, फेल होना बहुत डिफिकल्ट है। एकदम खाली छोड़ के आओगे तो फेल ही हो जाओगे। चलो अभी कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं, आओ कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं इस चैप्टर के बेसिस पर। कंसेप्ट तो पूरा मैंने आपको बता ही दिया है, ये एग्जाम्पल अगर देख लेते हो तो एकदम अच्छे से आपका चैप्टर तैयार हो जाएगा, और बिल्कुल इसी तरह के एग्जाम्पल्स आएंगे, आप शॉक हो जाओगे, इतने ईजी एग्जाम्पल्स आते हैं क्या। यस, देखो सबसे पहले अगर क्वेश्चन इस तरह से आता है, एक Probability Distribution टेबल दिया हुआ है और आपको बोला गया है कि this is probability distribution table of a random variable, इस तरह से दिया गया है। तो हमें बोला गया है कि यहाँ पर कुछ अननोन वैल्यूज है प्रोबेबिलिटी में के, उसकी वैल्यू फाइंड करने के लिए बोला जा सकता है। या तो जैसे ये पूछा गया probability of x is equal to minus one, जब x की वैल्यू माइनस वन है एट that time ये जो प्रोबेबिलिटी है वो निकालो, मतलब के निकालना ही बोला गया है। या ऐसा बोल सकते थे कि ये जो probability when x is one, जब x one है एट that time to के की वैल्यू निकालो।
तो ऐसे कुछ भी क्वेश्चन आ सकता है। इसमें ये डायरेक्ट दिया है कि probability distribution of discrete random variable, ऐसे ऊपर लिखा हुआ है क्वेश्चन में, या तो दिया हुआ है कि समझो कि ये प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन है, this is PMF, then find the values, unknown values. तो कैसे करेंगे देखो, अगर ये प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल और इसके अंदर की जो ये प्रोबेबिलिटी पीएमएफ है, तो आपको पता है कि ये सबको अगर प्लस करते हैं, यानी कि समीशन ऑफ पी आई करते हैं, तो क्या आएगा, ये जो प्रोबेबिलिटी का समीशन करते हैं इस तरह से प्रोबेबिलिटीज का, तो सबको अगर प्लस करोगे तो क्या आएगा, वन आएगा। इसको सबसे पहले मैं वन लिख देता हूँ, यहाँ पर वन आएगा। कैसे समीशन करोगे, सारी वैल्यू को प्लस करो, ये है zero point one plus K plus zero point two, सबको प्लस करो इस तरह से, plus two K plus zero point three plus K, सबको प्लस किया तो क्या आ गया, वन आ गया। अब आगे देखो कैसे करेंगे, अब जितने भी के है उसको एक साथ ले लो, के और टू के, थ्री के और के, फोर के आ गया, जीरो पॉइंट वन और जीरो पॉइंट टू ये टू है, जीरो पॉइंट टू और वन जीरो पॉइंट थ्री हो गया, और zero point three zero point six हो गया, zero point six is equal to K आया, वन आया सॉरी, फोर के कैसे आ जाएगा वन, जीरो पॉइंट सिक्स उस तरफ गया तो minus zero point six, one minus zero point six क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट फोर, और ये है फोर के, के की वैल्यू कैसे आ जाएगी यहाँ पर, के is equal to ये जीरो पॉइंट फोर और ये फोर इंटू है, यहाँ आया डिवाइड हो गया, so finally you got K value as zero point four upon four, तो जीरो पॉइंट वन आ गया, फोर से फोर कट हुआ था। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं K is equal to one upon ten भी लिख सकते हैं या जीरो पॉइंट वन भी लिख सकते हैं, जैसा चाहिए वैसा लिख के आंसर छोड़ दो, चलेगा। ओके, तो ये इस तरह से देखो कोई अननोन वैल्यू के निकालना था, बट यहाँ पर तो बोला है probability of X is equal to minus one निकालने, तो मैं क्या करूँगा कि probability of X is equal to minus one, ये क्या है माइनस वन के लिए क्या है देखो यहाँ पर, माइनस वन के लिए क्या है देखो यहाँ पर, माइनस वन के लिए के है, प्रोबेबिलिटी क्या है के है। अगर यही बोलता वन के लिए तो हम टू के लेते, तो यहाँ पर ये जो के है probability of X is equal to minus one is equal to K is equal to one upon ten या तो जीरो पॉइंट वन, जो भी सुटेबल आप लिख सकते हो लिखो, दोनों भी चलेगा, ठीक है। तो इस तरह से निकालना है, कुछ भी अगर पूछा जाए। इसी के अंदर मैं और भी कुछ एग्जाम्पल बोल सकता हूँ, जैसे मैं बोल रहा था probability of X is equal to बोला जाए कि वन निकालो, तो exactly probability of X is equal to one मतलब उसका प्रोबेबिलिटी क्या है टू के, टू के, अब टू के क्या था जीरो पॉइंट वन, तो ये जीरो पॉइंट टू आ गया, इसका भी आंसर आ गया। कुछ भी पूछा जाए तो आप बता सकते हो यहाँ पर, ठीक है। कभी कभी यहाँ पर ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, देखो क्वेश्चन बदल के आएगा। अब बहुत से बच्चे बोलते हैं सर आपने ये करा या ये तो एग्जाम में आया ही नहीं। अरे बेटा कंसेप्ट समझना, नंबर याद करेगा क्या, कंसेप्ट समझ। जैसे कि मैं एक बता रहा हूँ, देख अगर बोला probability of X क्या है, ये जीरो है, तो x is less than zero ऐसे आया तो क्या करना कि जब x की वैल्यू जीरो से कम है तब प्रोबेबिलिटी कितनी है। तो देखो x की वैल्यू जीरो है कहाँ पर, यहाँ पर देखोगे तो एक, देखो x की वैल्यू जीरो ये रही, ठीक है। अब जीरो से कम चाहिए, जीरो से कम कौन है, माइनस वन है और टू है। तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा कि प्रोबेबिलिटी जीरो से कम कौन है, माइनस टू और minus one. So x is equal to minus two और probability x is equal to minus one को मैं प्लस कर दूंगा। जब x is less than zero बोला है ना, तो जीरो से कम कौन कौन है, प्रोबेबिलिटी x माइनस टू की और माइनस वन की प्लस कर दूंगा। अगर यही बोलता ना इस तरह से, probability of x which is greater than zero, zero से ग्रेटर, जीरो से बड़ा, तो जीरो से बड़ा कौन है, वन टू थ्री, इन तीनों के प्रोबेबिलिटी को प्लस कर दे। समझ में आ रहा है? तो ये क्या आ जाएगा, probability of x is less than zero, तो प्रोबेबिलिटी x माइनस टू क्या है, माइनस टू के लिए प्रोबेबिलिटी क्या है, देखो जीरो पॉइंट वन, इसकी value zero point one. Probability x is equal to minus one, minus one के लिए क्या है, के, के के लिए क्या था, यानी के की वैल्यू कितनी आई थी देखो यहाँ पर जीरो पॉइंट वन, तो ये जीरो पॉइंट वन आ गया। जीरो पॉइंट वन और जीरो पॉइंट वन क्या हो गया, जीरो पॉइंट टू। तो इस तरह से अगर कुछ भी पूछा जाता है तो आप जो है आंसर निकाल सकते हो। समझ में आ रहा है? अगर यहाँ पर ये ऐसे पूछा जाता है, ध्यान से देखना, एकदम ध्यान से देखना, एक ही क्वेश्चन के अंदर बहुत सारी चीजें बता रहा हूं मैं आपको कि probability of x greater than two मतलब क्या पूछा गया, x प्रोबेबिलिटी जब x की वैल्यू टू से ग्रेटर है, बता बेटा दो से बड़ा कौन, तीन चार पाँच, बराबर। लेकिन यहाँ पर दो से बड़ा कौन है, देख बेटा x is equal to two है, उससे बड़ा कौन है, थ्री, और कुछ है क्या नहीं, मतलब एक ही बंदा बैठा है थ्री, तो इस थ्री के लिए निकालना है, मतलब क्या, probability of x is equal to three निकालना है। और ये क्या है, थ्री के लिए के, के है, और के कितना आया था, जीरो पॉइंट वन हो गया। इसी क्वेश्चन को और भी अगर अलग तरीके से बताने की कोशिश करूँ मैं आपको, यहाँ पर देखो इसी क्वेश्चन को, ये इसी क्वेश्चन को मैं अलग तरीके से बताता हूँ। हम्म, चलो बहुत सारे, मतलब एक ही क्वेश्चन में बहुत सारे बता रहा हूँ मैं, आपको लग रहा होगा एक ही बता रहे हैं, मैं अलग अलग तरीके बता रहा हूँ। सपोज यहाँ पर एक मिनट, एक ऐसा बता दो, probability of x greater than one, अभी वन से ग्रेटर कौन है बताओ, एक से बड़ा कौन, तो टू और थ्री होगा यहाँ पर इस टेबल के लिए। इस वन से ग्रेटर कौन है, टू है और थ्री है, तो मैं क्या करूंगा, probability of x is equal to two और probability of x is equal to three को दोनों को प्लस करूंगा, क्योंकि वन से बड़ा टू और थ्री है। तो जब टू है, प्रोबेबिलिटी x टू है, x की वैल्यू टू है, एट that time probability यानी नीचे देखने का कितना है, जीरो पॉइंट थ्री है, plus x is equal to three है, थ्री के लिए कितना है, के, के यानी कितना लाए थे हमने जीरो पॉइंट वन, पीछे लाया था देखो के जीरो पॉइंट वन, तो zero point three plus zero point zero point four. मैं तरीका सिखा रहा हूँ, कुछ भी आया ना लेस देन ग्रेटर देन तो कर सकते हो। एक और सिखाता हूँ आपको कि अगर समझो इस तरीके से आया यहाँ पर एक क्वेश्चन, कि प्रोबेबिलिटी जो x है वो समझो माइनस टू से बड़ा है और थ्री से छोटा है, तो कैसे करोगे? डर जाओगे? डरना मत, इसको मैं यहाँ करता हूँ। चलो प्रोबेबिलिटी क्या लिखा था मैंने, माइनस टू से बड़ा है x और थ्री से छोटा है। समझो मैं यहाँ पर इक्वल भी ले लेता हूँ, तो क्या होगा, किसकी प्रोबेबिलिटी माइनस टू से बड़ा कौन है, देखो माइनस टू से बड़ा कौन है, माइनस वन होगा, माइनस टू से बड़ा कौन है, माइनस वन प्लस फिर थ्री से छोटा या इक्वल लेना है तो माइनस टू से बड़ा माइनस वन, उससे बड़ा जीरो, उससे बड़ा वन, उससे बड़ा टू, थ्री के छोटा लेना है, थ्री से छोटा बट इक्वल भी दिया है, मतलब थ्री को भी शामिल करना। यहाँ x जो है माइनस टू से बड़ा था, यहाँ इक्वल नहीं था, अगर यहाँ इक्वल होता ना तो माइनस टू को भी शामिल करते, बट यहाँ इक्वल नहीं है इसलिए मैं माइनस टू को नहीं ले रहा हूँ, समझ में आ रहा है। तो माइनस टू से बड़ा कौन, माइनस वन, फिर जीरो, फिर वन, फिर probability, probability of x is equal to two plus probability of x is equal to three को लेंगे कि नहीं लेंगे, देखो यहाँ पर थ्री को इक्वल भी दिया ना, इक्वल टू थ्री, तो इस तरह से चलो वैल्यूज रखो, x is equal to minus one की प्रोबेबिलिटी k, k यानी क्या है जीरो पॉइंट वन, x zero है तब जीरो पॉइंट टू, x one है तब वन यानी टू के मतलब जीरो पॉइंट टू आया था, हमने निकाला था अभी, और x की वैल्यू टू है तो जीरो पॉइंट थ्री, और x की वैल्यू थ्री है तो k, k यानी जीरो पॉइंट वन, सबको प्लस करो आपका आंसर मिल गया। जीरो पॉइंट वन और zero point two, zero point three, zero point five, zero point eight और zero point one, zero point nine आ गया, जीरो पॉइंट नाइन आ गया इसका वैल्यू। मतलब आपको इस तरह से अगर कुछ भी घुमा फिरा के पूछा जा रहा है तो आप आंसर दे सकते हो। एक ही Probability Distribution टेबल था, इसके अंदर मैंने बेसिक कंसेप्ट बताया कि ऐसे घुमा फिरा के अगर कुछ भी पूछा गया तो आप कैसे करोगे। चलो आगे के क्वेश्चन देखते हैं। अगला एक क्वेश्चन मैंने लिखा है यहाँ पर, जैसे मैंने स्टार्टिंग में आपको बोला कि सीडीएफ करने की जरूरत नहीं है, तो सीडीएफ बेटा यहाँ पर क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन एक डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल के लिए और एक कंटिन्यूअस के लिए, जो 7.2 में वो मत करना। 7.1 के अंदर अगर सीडीएफ निकालने आता है तो आप करोगे, क्योंकि ये डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल का है। कैसे करेंगे मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ यहाँ पर। x is equal to one two three four five, क्या है देखो x equal to one two three four five और उसकी प्रोबेबिलिटी दी है यहाँ पर। तो सबसे पहले हमें बोला गया फाइंड ए, बोला गया है ए की वैल्यू पता करो और ए की वैल्यू आने के बाद सीडीएफ निकालो। तो सीडीएफ मैंने ऑलरेडी बताया था कैसे निकालते हैं, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। ओके, तो कैसे करेंगे देखो, यहाँ पर ए की वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करेंगे कि summation of probability of x is equal to x इस तरह से लिख सकते हैं, या तो आप ऐसे लिखो सिर्फ पी आई एक्स तो भी चलेगा। बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं सर कैसे लिखना कैसे, तो जैसे भी लिखना है लिखो, इज इक्वल टू वन लिखो। फिर क्या करना है, सबकी वैल्यू जो है प्लस कर दो, one upon twenty plus three, ये हमेशा वन होता है ना पी एम एफ की वजह से। Probability Distribution टेबल के टेबल अगर ये पीएमएफ है, Probability Distribution टेबल दिया है, पीएमएफ लिखा है या नहीं भी लिखा है, और इस तरह से अननोन वैल्यू निकालने बोले तो समझ जाना कि ये कंडीशन लगाना है। सबको यहाँ पर प्लस करके वन लिख देंगे। ओके, तो ये क्या होगा, ए और टू ए मिलके थ्री ए, समझ गए, one upon twenty, three upon twenty, four upon twenty और वन फाइव अपॉन ट्वेंटी। तो ये फाइव अपॉन ट्वेंटी, एक मिनट इसको हम मिटाते हैं, यहाँ पर फाइव अपॉन ट्वेंटी आया है is equal to one. So three A is equal to, देखो ये फाइव यानी वन, फाइव फोर ज़ा वन बाई फोर वहाँ गया तो one minus one by four, तो ये आ जाएगा three A is equal to four into one four, four minus one three upon four, three से three cancel, so A is equal to one by four आ गया। ए कितना आया, वन बाई फोर आया, तो ए की वैल्यू वन बाई फोर आ गई। देखो यहाँ पर जो अननोन वैल्यू निकालनी थी ए, ए कितना आ गया वन बाई फोर, ठीक है। अगर अब इसी सवाल को मैं करना चाहूँ तो ये वन बाई फोर है और ये क्या हो जाएगा टू बाई फोर हो जाएगा, टू ए मतलब टू बाई फोर। करना क्या है, obtain C D F of this. तो अब मैं क्या करूँगा, देखो इसका सी डी एफ निकालने के लिए ये जो टेबल है इसी के अंदर करता हूँ, इसको मिटा देता हूँ कुछ चीज़ों को। चलो इसी के अंदर मैं करूँगा, आप मेरे साथ कर रहे हैं, लिख रहे हैं, ओके। यहाँ पर मैं क्या करता हूँ कि ये जो ए है इसको और टू ए है, ए और टू ए को बदल देता हूँ। ए कितना है वन बाई फोर, ये टू ए था मतलब two by four, two A मतलब one by four into two, तो वन बाई टू आ जाएगा। तो ये हमारा जो टेबल था वो बन गया। अब इस इसको सी डी एफ बनाने के लिए क्या करो, एक रो बढ़ा दो। सिंपल तरीके से बना रहा हूँ। सी डी एफ मतलब यहाँ पर कैपिटल एफ एक्स लेने का, सी डी एफ यानी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को आप क्या करोगे, कैपिटल एफ लोगे। अब कैपिटल एफ लेने के बाद करना क्या है, काफ़ी सिंपल है बेटा, ज़्यादा सोचना नहीं है। अगर टेक्स्ट बुक वगैरह में देखोगे या डाइजेस्ट में देखोगे तो इसका ही सोल्यूशन काफ़ी लंबा दिया है, तो वो उस तरह से भी कर सकते हो, बट डायरेक्ट आपको बता रहा हूँ। एफ एक्स क्या होता है, जो पहली वैल्यू है ऐसे ही रहने दो वन अपॉइंट ट्वेंटी। अब इसी वैल्यू को इसके अंदर प्लस कर देना, इसी वैल्यू को इसके अंदर प्लस कर देना, तो क्या आ जाएगा बताओ, वन अपॉइंट ट्वेंटी और थ्री अपॉइंट ट्वेंटी क्या आ जाएगा, फोर अपॉइंट ट्वेंटी। समझ में आया? इसको बाद में कैंसिल करोगे तो वन अपॉइंट फाइव आ जाएगा। फिर क्या करना, इसी वैल्यू को जो आई है उसको अगले वाले पी एक्स में मल्टीप्लाई करना, तो फोर अपॉइंट ट्वेंटी और वन अपॉइंट फोर क्या आ जाएगा, ये वन अपॉइंट फोर है। तो एग्जैक्टली ये वन अपॉइंट फोर मतलब क्या है, हम लोगों ने जो निकाला था अगर देखोगे तो ये फाइव अपॉइंट ट्वेंटी था और ये वन अपॉइंट फोर आया था। अभी सब देखो यहाँ पर one upon twenty three upon twenty के फॉर्म में, तो फोर अपॉइंट ट्वेंटी को वन अपॉइंट फोर के साथ प्लस करोगे तो एग्जैक्टली वन अपॉइंट फोर क्या था, फाइव अपॉइंट ट्वेंटी था, तो four plus five nine upon twenty आ जाएगा। अब आप बोलोगे क्या सर यहाँ वन अपॉन फोर लिखे उतना क्यों देखने जाए, इसी को प्लस करके बताओ, कर देते ना बेटा। फोर अपॉन ट्वेंटी और plus one upon four plus कर बेटा, तो एलसीएम मेथड से कर सकते हैं। ट्वेंटी और फोर दोनों के टेबल में ट्वेंटी आता है तो ट्वेंटी रख दो। ट्वेंटी के टेबल में कितने बार करोगे तो ट्वेंटी आएगा, वन टाइम। उस वन का मल्टीप्लाई ऊपर फोर में करो, फोर का टेबल कितने बार पढ़ोगे ट्वेंटी आएगा, फाइव टाइम। इस फाइव का मल्टीप्लाई इसके न्यूमरेटर में करो, फाइव वन ज़ा फाइव, तो four plus five nine upon twenty. अब बोलोगे क्या सर वही आया ना, ये सब क्या एलसीएम बता रहे हो, क्रॉस मल्टीप्लाई करो ना, वो आसान रहता है। अरे कर दो ना बेटा, तुम क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन प्लस ट्वेंटी इंटू वन ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर ज़ा एटी, समझ गए, सिक्सटीन और ये थर्टी सिक्स अपॉन एटी। फिर इसको फोर से कट करोगे, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स और ये तो नाइन अपॉन ट्वेंटी। कुछ भी कर बेटा वही आने वाला है, बट काहे को इतना लंबा चौड़ा कर रहा है जब ये एलसीएम से हो रहा है इजीली तो। और उससे भी अच्छा वो भी करने की जरूरत नहीं, वन बाई फोर को हम एग्जैक्टली फाइव पॉइंट ट्वेंटी समझते हैं ना, यहाँ पर वन अपॉन फोर जो आया था, ओके यहाँ से देखो one upon four five upon twenty था, पहले ही था हमारा, समझ में आ रहा है, उसको ही कट करके लाए थे। तो कुछ भी कर आंसर लेके आ बेटा, टेंशन मत ले, मैं तेरे साथ हूँ। ओके पूरा मैंने मैथ सिखाया हुआ है, फाइनल रिवीजन चालू है अपना, टेंशन लेना नहीं, मैं सब बता दूंगा। ये सब तरीका है जिस तरीके से तुम लोग कर सकते हो। ओके चलो ये आ गया। अभी क्या करना है, मैं सीडीएफ आपको निकाल के बता रहा हूँ बेटा। तो ये नाइन अपॉइंट ट्वेंटी में फिर वन अपॉइंट टू प्लस करो तो वन अपॉइंट टू मतलब टेन अपॉइंट ट्वेंटी हो जाएगा, नाइन और टेन नाइनटीन अपॉइंट ट्वेंटी हो जाएगा। नहीं समझा, करते ना फिर से कर, नाइन अपॉइंट ट्वेंटी और प्लस वन अपॉइंट टू। एंबुलेंस की आवाज़ आ रही है, इसलिए आती है ना बेटा, हमारा स्टूडियो हाईवे के पास है और मुंबई के कोई भी पेशेंट अगर गए ना तो हाईवे से ही जाते हैं। तो मैक्सिमम जो है हमारे यहाँ से पूरे लॉकडाउन से आप मेरे हर वीडियो में एंबुलेंस की आवाज़ देख रहे हो, सॉरी सुन रहे हो। <laughs> तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं या तो एलसीएम कर सकते हो। ट्वेंटी और टू का एलसीएम ट्वेंटी। देखो तरीका भी सिखा देता हूँ ना जिसको नहीं आता है। ट्वेंटी और टू दोनों के टेबल में ट्वेंटी आता है बड़ा नंबर, तो ट्वेंटी हमारा एलसीएम है। अब ट्वेंटी का टेबल कितने बार पढ़ोगे ट्वेंटी आएगा, वन टाइम। उस वन का मल्टीप्लाई उसी के ऊपर वाले में करना, यानी वन इंटू नाइन नाइन। अब ये टू का टेबल कितने बार पढ़ोगे ट्वेंटी आएगा, टू टेन जा। अब इस टेन का मल्टीप्लाई इसी के ऊपर वाले में करो, टेन वन जा टेन, तो ten plus nine nineteen upon twenty आ गया ना। अब इस नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी को <clears throat> इसमें प्लस करो, ये इसमें किया था हमने, तो क्या आ जाएगा देखो nineteen upon twenty plus one upon twenty, तो ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी आ जाएगा। नाइनटीन वन ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी यानी वन आ जाएगा। तो इस तरह से जो कट होता है उसको कट कर दो, ये four upon twenty one upon five है। तो ये हमने क्या कर दिया, सी डी एफ निकाल दिया। तो बुक वगैरह में इतना लंबा क्या दिया है, बुक में ऐसे दिया है देखो, सी डी एफ अगर निकालना है ना तो जैसे ये F X, F X is equal to one, तो ये क्या आ जाएगा, probability of X is equal to one आ जाएगा। समीशन ये आ गया। So that is one upon twenty, इस तरह से लिख के दिया हुआ है। तो अभी समझो क्यूमुलेटिव सी डी एफ निकालना है, x is equal to one के बाद टू है, तो क्या करेंगे, summation probability x is equal to, एक मिनट हाँ, summation probability of x is two से uh, इस तरह से कि टू और टू के टू से पहले वाला, एक मिनट हाँ, टू से लेस और टू दोनों को लेने का मतलब टू और टू से लेस, यहाँ क्या था वन या वन से लेस, टू या टू से लेस, तो टू और टू से लेस क्या आएगा, वन और टू दोनों को प्लस करने का यहाँ पर समीशन मतलब, तो इन दोनों को प्लस करेंगे। फिर तीसरा कैसे आएगा, ये एफ वन और टू आ गए, अभी एफ ऑफ एक्स मतलब थ्री के लिए लाना, ये वाली वैल्यू कैसे लाएंगे, हम्म, तो हम यहाँ लिखेंगे एफ ऑफ एक्स के लिए थ्री कैसे लिखेंगे, समीशन प्रोबेबिलिटी एक्स, ये जो थ्री है थ्री से कम या इक्वल है ना, थ्री से कम या इक्वल मतलब ये जो थ्री है थ्री से कम या थ्री को इक्वल, तो ये आ जाएगा, इन तीनों को प्लस करेंगे तो आएगा। तो ये ऐसे फॉर्मूले से सब वैल्यूज अभी यहाँ पर करके दिखाता हूँ। ऐसे probability x is equal to one, three से कम या इक्वल मतलब थ्री से कम यानी one two, probability x is equal to three, फिर सबकी वैल्यूज रखना, वन टू थ्री की वैल्यू क्या है प्रोबेबिलिटी की, one upon twenty, three upon twenty और one upon four, one upon twenty, three upon twenty और वन अपॉन फोर। वन अपॉन फोर को मैं क्या लिख देता हूँ, समझो ये क्या है फोर अपॉन ट्वेंटी, एक minute, plus one upon four, one five, हम्म तो ये क्या आ गया one upon five plus one upon four, तो क्या आ जाएगा देखो cross multiply, four plus five upon five four ज़ा twenty, four plus five nine upon twenty. ये क्या आया probability F when x is equal to three आया, कहाँ पर है देखो F when x is equal to three, three के लिए नाइन अपॉन ट्वेंटी वही आया ना यहाँ पर देखो, ये देखो, समझ गए। तो कभी भी अगर सी डी एफ निकालने बोला तो ऐसे करना। चलो अगला देखते हैं। यहाँ पर अब क्वेश्चन क्या है देखो, ये ऑलरेडी मैं ऐसे सब क्वेश्चंस बता चुका हूँ, फिर भी कुछ एडवांस क्वेश्चन है। देखो ये x दिया हुआ रैंडम वेरिएबल और प्रोबेबिलिटी दी हुई है, ओके, और हमें ये बोला है ना प्रोबेबिलिटी निकालो पहला, क्या बोला है देखो ध्यान से देखना कि माइनस वन से ग्रेटर होना चाहिए x और टू से इक्वल या लेस होना चाहिए। तो मैं क्या करूँगा कि इसका ये करूँगा प्रोबेबिलिटी जो x की वैल्यू जो है x माइनस वन को इक्वल होगा या तो उससे ग्रेटर। तो माइनस वन देखो ये है, इसको इक्वल, इससे ग्रेटर क्या है जीरो है, उससे बड़ा क्या है वन है, उससे बड़ा क्या है टू है, उससे बड़ा थ्री है, लेकिन कहाँ तक चाहिए, टू से छोटा होना चाहिए या तो इक्वल होना चाहिए, यानी टू को लेना है, टू और माइनस वन, माइनस वन और टू के बीच में, माइनस वन और टू के बीच में, और उनको भी लेना है, इक्वल है ना उसका मतलब उनको भी लेना है। तो प्रोबेबिलिटी एक्स टू माइनस वन आएगा, प्रोबेबिलिटी एक्स जीरो आएगा, फिर प्रोबेबिलिटी एक्स वन आएगा, फिर प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स टू आएगा। सबकी वैल्यूज प्लस कर दो, क्या क्या है देखो यहाँ से, इसकी वैल्यू है zero point two plus zero की value zero point one five plus zero point one plus zero point one, इस तरह से। तो जीरो पॉइंट टू और जीरो पॉइंट वन और जीरो पॉइंट वन कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट फोर, और ये हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव फाइव। तो ये इसका आंसर आ गया। तो इस तरह से अगर कोई भी टेबल दिया और ये निकालने बोला तो भी आप निकाल लोगे, टेंशन लेना मत। सबसे इंपॉर्टेंट मैं बताने जा रहा हूँ यहाँ पर ये वाला जो है, इसको एकदम ध्यान से देखना, ये कैसे करना है। देखो दूसरा इस तरह का अगर क्वेश्चन है, ये सब मिसलिनियस के मैंने उठाए क्वेश्चन, मुझे बच्चे ने कमेंट किया था एक ने कि सर थियरी आपने कराया हुआ है, मिसलिनियस करा दोगे तो इसमें एग्जाम्पल मिसलिनियस के ले लो बोला, मतलब ठीक है बहुत अच्छी बात है। मिसलिनियस के एग्जाम्पल कुछ अलग अलग हैं वो मैं बता रहा हूँ, ये जो मैं बता रहा हूँ ये एक्सरसाइज के नहीं है, बट अलग अलग टाइप के मैंने लिए हैं। अब ये क्या है देखो, probability of when x is less than और equal to three and probability x when greater than zero. तो यहाँ पर एक मैं आपको फॉर्मूला बताना चाहूँगा, probability of A when B happened, यानी कंडीशनल प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला होता है। प्रोबेबिलिटी ऑफ ए जब बी हो चुका है, अपॉन बी मतलब बी हो चुका है, ऐसे में प्रोबेबिलिटी ऑफ ए। तो इसका एक फॉर्मूला होता है, प्रोबेबिलिटी ए और बी दोनों का इंटरसेक्शन अपॉन, ये अपॉन है प्रोबेबिलिटी ऑफ बी। तो ये फॉर्मूला होता है, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी इसको बोलते हैं। तो अब करना क्या होगा, ये भी देखो वही है, probability of x is less than और equal to three when x is greater than zero, condition दिया है जब एक्स जीरो से ग्रेटर होगा एट दैट टाइम. तो इसका फॉर्मूला हम लगाएंगे, तो कैसे लगाओगे इसका फॉर्मूला, इसका फॉर्मूला हो जाएगा प्रोबेबिलिटी अपॉन, यहाँ पर नीचे क्या है प्रोबेबिलिटी, जो नीचे जैसे बी है उसकी प्रोबेबिलिटी यहाँ रहती है, तो यहाँ नीचे क्या है एक्स ग्रेटर देन जीरो, ये रहेगा ही, जीरो से ग्रेटर है, लेकिन ये जो ऊपर है वो क्या रहेगा कि probability of A intersection B, मतलब इन दोनों का इंटरसेक्शन रहेगा, प्रोबेबिलिटी एक्स लेस देन और इक्वल टू थ्री इंटरसेक्शन एक मिनट इस तरह से लिखना है, प्रोबेबिलिटी ऑफ दिस इंटरसेक्शन ये जो है x and greater than zero, इस तरह से। मतलब क्या है, कहने का मतलब क्या है, देखो नीचे ध्यान से देखना, यहाँ पर देखना probability x greater than zero, zero से ग्रेटर कौन कौन है, जीरो से ग्रेटर कौन कौन है, जीरो से ग्रेटर वन टू थ्री फोर, तो यहाँ मैं ले लूंगा probability x equal to one, probability x equal to two plus probability x is equal to three, probability x is equal to four. समझ में आ रहा है? अपॉन में मैंने ये ले लिया, लेकिन अब न्यूमरेटर में क्या लेना है, अब देखो x is less than और इक्वल टू थ्री कौन कौन है उसके अंदर चेक करो। मैं आपको यहाँ पर ये देखो x is less than और इक्वल टू थ्री, थ्री से छोटा या इक्वल कौन कौन है, देखो थ्री से छोटा, ये एक मिनट नहीं दिख रहा है ना, ये हाईलाइटर लेता हूँ एक मिनट, हम्म चलो थ्री को इक्वल, थ्री से छोटा कौन है, three two one zero minus one minus two, ये सब रहेंगे ना। क्या है, x is less than और इक्वल टू थ्री, थ्री से छोटे सब रहेंगे, थ्री को भी लेना है। और x zero से ग्रेटर है, इसको दूसरा हाईलाइटर लेता हूँ, रुको एक मिनट, x zero से ग्रेटर है, जीरो से ग्रेटर कौन है, जीरो से ग्रेटर वन टू थ्री, समझ में आ रहा है। अब ये दोनों केसेस में देखो इंटरसेक्शन का मतलब क्या होता है, इंटरसेक्शन मतलब कि कॉमन क्या है, दोनों में कॉमन क्या है बेटा। देखो minus three minus two minus one zero one two three था और यहाँ पर वन टू थ्री था, तो ये दोनों निशान किसमें लगा मैंने, कॉमन वन टू थ्री में। तो यहाँ पर इसका कॉमन क्या आएगा, probability of x is equal to one, ये कॉमन है दोनों में। इंटरसेक्शन मतलब जो दोनों में है, probability of x is equal to two और probability of x is equal to three. ये इस तरीके से अब आपको वैल्यूज फाइंड करनी है। देखो ये न्यूमरेटर ध्यान से देखना, जब a probability of A event A slash B होता है, यानी बी हो चुका है कंडीशनल प्रोबेबिलिटी, तब ए और बी दोनों इवेंट का इंटरसेक्शन निकालते हैं। यहाँ पर ये दो इवेंट दिए, इन दोनों का इंटरसेक्शन मतलब इसके और इसके दोनों के अंदर कौन है, तो पहले वाला देखो यहाँ से लेके यहाँ तक था, दूसरा वाला यहाँ से यहाँ तक था, तो दोनों में कॉमन कौन से पार्ट है, ये तीनों पार्ट है, तो सिर्फ उनका प्रोबेबिलिटी हमने लिख दिया। अब क्या करोगे, सब सारी वैल्यूज रखो और आंसर आ जाएगा। देखो कैसे रखेंगे यहाँ पर, चलो मैं यहाँ रख देता हूँ वैल्यूज। चलो एक्स जीरो एक्स वन कब है, X one one zero point one है देखो, प्लस टू का टू है तो जीरो पॉइंट वन है, और थ्री है तो कितना है देखो जीरो पॉइंट जीरो फाइव। इस तरह से न्यूमरेटर हो गया। डिनोमिनेटर देखो x one plus x two three four, तो one two three four, zero point one zero point one plus zero point zero five plus zero point one, तो कितना आ गया zero point one zero point one two हो गया, जीरो पॉइंट टू फाइव आ गया, zero point one zero point one zero point two zero point three है, ये थ्री हो गया और जीरो पॉइंट थ्री फाइव हो गया। सो दोनों को हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया तो twenty five upon thirty five, फिर फाइव से करोगे तो फाइव फाइव ज़ा और फाइव सेवन ज़ा, तो फाइव अपॉन सेवन आ गया। तो इस तरह से करना है। देखो बच्चों डरना नहीं है आपको, कैसा भी क्वेश्चन हो तो आप कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पर बताया, स्क्रीनशॉट भी लेते जाओ अगर आपको चाहिए तो लिख तो रहे हो। यहाँ पर मैं ये सेवन लिखा है मैंने, हाँ ओके, तो इस तरह से ये क्वेश्चन नंबर यहाँ पर जो मैंने अलग क्वेश्चन दिया था, ओके, तो क्वेश्चन देख के डरना नहीं आपको, जैसे मैंने बताया। अभी देखो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो अभी फरवरी 2020 के पेपर में आया हुआ पेपर। मैंने बोला ना, आप क्वेश्चन देख के ऐसे आपको लगेगा यार ये क्या क्वेश्चन, इतना इजी, पाँच मार्क पूरे जेब का है, जाना नहीं चाहिए बेटा। Find expected value, find expected value यानी इसकी मतलब, इसका मतलब क्या है, मीन निकालने बोला है। हर बार की तरह याद रखो, वेरिएंस एंड स्टैंडर्ड डिविएशन। तो जब भी याद रखो कि अगर कोई एक निकालने आता है ई एक्स या वेरिएंस या एच डी, तो उसके हिसाब से हम टेबल को मॉडिफाई करेंगे। टेबल को मॉडिफाई क्या करेंगे, देखो जनरली हमें किसकी जरूरत होती है, एक्स की जरूरत होती है, पी एक्स की, एक्स के साथ एक्स स्क्वायर की। इस पी एक्स को हम पी आई लिखते हैं, यहाँ पर मैं पी आई लिख के बताता हूँ। ये देखो ये पी आई, ये एक्स है तो एक्स स्क्वायर, फिर एक्स और पी आई का मल्टीप्लाई करते हैं, फिर इस एक्स स्क्वायर और पी आई का मल्टीप्लाई करते हैं। तो इतनी सारी चीज़ें हमको निकालना पड़ेगा। अगर वेरिएंस निकालना है तो ये एक्स स्क्वायर और ये निकालना पड़ेगा, अगर वेरिएंस नहीं निकालना है तो सिर्फ इससे काम चल जाएगा। तो उसके अकॉर्डिंग आप टेबल को मॉडिफाई करोगे। फरवरी 2020 का क्वेश्चन है ये, तीन मार्क के लिए, क्योंकि यहाँ पर ये तीन टर्म है, देखो हर एक के लिए वन वन मार्क है। तो ये टेबल पहले बना लेना बच्चों। आओ चलो मैं तुमको बता दूँ कैसे करोगे। सबसे पहले इस टेबल को हम मॉडिफाई करते हैं। इस टेबल के अंदर ही जैसे ये x है और ये p है, ये पी आई है समझो, ये एक्स आई है, तो हम क्या करते हैं एक्स आई और पी आई का मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हो गया कॉलम। फिर क्या करेंगे, इस टेबल को मैं बड़ा बनाता हूँ, इस x का स्क्वायर करेंगे, जो एक्स आई है इसका स्क्वायर करेंगे, फिर इस एक्स स्क्वायर को पी आई के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स स्क्वायर को क्या करेंगे पी आई के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो जो भी आंसर आएगा यहाँ पर हम करने जा रहे हैं, यहाँ पर इसको मैं डिलीट करता हूँ। चलो अब वैल्यूज रखते हैं, फटाफट देख लो। मुझे निकालना क्या था यहाँ से, expected value, variance and standard deviation. कैसे कर रहा हूँ देखो, यहाँ पर जो यहाँ पर एक्स स्क्वायर अगर निकालना है तो इनका स्क्वायर वन टू थ्री, वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का square nine. X I into P I, ये जो एक्स और पी है इसका मल्टीप्लाई करना है, इन दोनों का मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखना, one into one upon five यही आएगा, टू इंटू टू अपॉन फाइव तो टू टू ज़ा फोर अपॉन फाइव है, थ्री टू ज़ा सिक्स अपॉन फाइव आ गया। अब क्या करना है, एक्स स्क्वायर का पी आई के साथ मल्टीप्लाई, ये जो एक्स स्क्वायर है इसका एक्स स्क्वायर का पी आई के साथ मल्टीप्लाई, इसका इसके साथ मल्टीप्लाई, ध्यान से देखना, one upon five into one, one upon five, two upon five into four तो टू फोर ज़ा एट अपॉन फाइव, कैंसिल मत करो, two upon five into nine तो एटीन अपॉन फाइव, ये आ चुका है। हम्म, अब मुझे निकालना था मीन, Expected value. So expected value कैसे निकालते हैं, याद है, समीशन एक्स आई और पी आई का, I starts from one to N, okay, इस तरह से। सो, अब इसकी वैल्यू क्या होगी, देखो एक्स आई पी आई कहाँ पर है, देखो एक्स आई पी आई ये रहा, इसके अंदर जितनी भी वैल्यूज़ है, कौन सी वैल्यूज है चेक करो, यहाँ पर एक्स आई पी आई की जितनी भी वैल्यूज़ है इसको टोटल मार देना है, तो आपको आंसर आ जाएगा वन अपॉन फाइव। यहाँ पर लिखता हूँ चलो one upon five plus four upon five plus six upon five, ये तीनों वैल्यू थी, तीनों को प्लस कर दिया तो क्या आ गया, one plus four five plus six eleven, सबका बेस फाइव है तो ये आ गया, तो ये आपका मीन आ गया बेटा, क्या आया, ये मीन आया। इस तरह से आप मीन निकाल लोगे। अब क्या निकालना था, वेरिएंस। देखो 2020 का क्वेश्चन है, अभी अभी ताज़ा ताज़ा क्वेश्चन एकदम लॉकडाउन में ही आया था, ठीक है, लॉकडाउन के पहले हुई थी एग्जाम। अब वेरिएंस निकालने के लिए क्या तरीका होता था, याद है आपको, वेरिएंस, वेरिएंस वेयर एक्स, तो क्या सिखाया था मैंने, expected value of x square minus expected value of x the whole square. देखो वेरिएंस निकालने के लिए और भी तरीके हैं, और भी कुछ अलग अलग मॉडिफाइड फॉर्मूला, इसी को मॉडिफाई, कोई एक फॉर्मूला याद रखो, कंफ्यूज हो जाओगे नहीं तो। एक ये फॉर्मूला याद रखो। अब कैसे करेंगे, expected value of x square करना है माइनस ये करना है, तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि यहीं पर मैं कर देता हूँ expected value of x square भी निकाल के आपको देता हूँ, कैसे करना है देख लो। Expected value of x square, उसका फॉर्मूला क्या रहेगा कि summation x I square into P I, कौन कौन है देखो ये है, तो ये वन अपॉन फाइव, ये देखो यहाँ से देखना, इन तीनों को प्लस करना, एक्स स्क्वायर और पी आई का समीशन करने के लिए इन तीनों को प्लस करना, one upon five, eight upon five और eighteen upon five, one upon five, eight upon five और एटीन अपॉन फाइव, तीनों को प्लस किया। सो वन और एट नाइन, नाइन और eighteen twenty seven, okay, twenty seven upon base five. तो ये expected value of x square है, इसका यूज यहाँ पर करोगे। सो वेरिएंस ऑफ एक्स निकालना था is equal to summation of x square, ये समीशन नहीं है, ये ई लिखना था मुझे, एक मिनट ना गड़बड़ हो जा रहा है, याद रखो मैं ई लिख रहा हूँ ये, चलो E expected value of x square ये क्या है twenty seven upon five, E x the whole square, E x क्या आया था, ई एक्स इलेवन अपॉन फाइव उसका होल स्क्वायर, इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा twenty seven upon five minus eleven का square one twenty one upon five, cross multiply करो यहाँ से तो क्या आएगा देखो दोनों फाइव फाइव है ये, ओके। अभी यहाँ पर ट्वेंटी सेवन, एक मिनट हाँ, E x the whole square क्या है, कहीं गड़बड़ तो नहीं हुआ है? E x square x square into P I, एक मिनट रुको हाँ बेटा, x square into P I, one into one by five, four two ज़ा एट अपॉन फाइव, नाइन टू ज़ा एटीन अपॉन फाइव, तीनों को प्लस किया तो twenty seven upon five, E x, ओ हाँ यहाँ पर थोड़ा गड़बड़ हो गया, यहीं पर गड़बड़ हो गया, बोलते ना कि अपने घर के पास ही गड़बड़ है, दूर ढूंढ रहे हैं। इलेवन का स्क्वायर वन ट्वेंटी वन और फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, मुझे क्यों पता चल गया कि कुछ गड़बड़ हो गया है, जानना चाहोगे? मैं आपको बताता हूँ। <clears throat> देखो मुझे तुरंत क्लिक हुआ कि गड़बड़ हो गया है। मैंने यहाँ पर इलेवन का स्क्वायर किया वन ट्वेंटी वन और घाई घाई में फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव लिखना मैं भूल गया, फाइव लिख दिया। तो जैसे ही मैं अगले स्टेप पे गया तो मैंने देखा फाइव और five five, twenty seven minus one twenty one करूँगा तो निगेटिव आंसर आ जाएगा, माइनस में आएगा। और यहाँ पर जो वेरिएंस होता है इसका एक कंडीशन होता है कि ये माइनस में नहीं आना चाहिए, variance should not be negative. इसका मतलब मेरा आंसर गलत आ रहा है, मतलब कहीं ना कहीं मुझसे मिस्टेक हो गई है, समझे? तो ये भी कंडीशंस याद रखनी चाहिए कि किसकी वैल्यू कितनी होनी चाहिए। तो मैंने यहाँ पर देखना चाहा तो ये तो परफेक्ट है, तो यहाँ मुझे याद है मैंने स्क्वायर किया फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। अब एलसीएम मेथड कर सकते हैं, ये ट्वेंटी फाइव बेस है, फाइव और ट्वेंटी फाइव दोनों के टेबल में, दोनों के टेबल में ट्वेंटी फाइव आता है। अब देखो फाइव का टेबल कितने बार करोगे ट्वेंटी फाइव आएगा, फाइव टाइम। इस फाइव का मल्टीप्लाई ऊपर ट्वेंटी सेवन में करोगे, ट्वेंटी सेवन इंटू फाइव क्या आ जाएगा, फाइव सेवन थर्टी फाइव, थ्री वन तो वन थर्टी फाइव आ गया। माइनस ट्वेंटी फाइव का टेबल कितने बार पढ़ोगे ट्वेंटी फाइव आएगा तो वन टाइम, वन का मल्टीप्लाई वन ट्वेंटी वन में ये हो गया, five minus one four, three minus two one, यानी फोर्टीन आ गया और अपॉन ट्वेंटी फाइव। देखो ये पॉजिटिव वैल्यू आई, समझे? निगेटिव आ रहा था तो पता चल गया। <laughs> एक मैंने अभी मीम पढ़ा था, मीम जानना चाहोगे कि एग्जाम देने के बाद दो बच्चे डिस्कस कर रहे थे, उन्होंने म्यू की वैल्यू निकाली थी, फिजिक्स के अंदर होता है ना रेफ्रैक्टिव इंडेक्स, इस तरह से कुछ होता है, ओके। तो कुछ ऐसे ग्लास वगैरह का था, तो एक एक जो टॉपर था वो लड़ रहा था कि उसका value five point one point five six आया, दूसरा बंदा बोल रहा था अरे मेरा वैल्यू तो वन पॉइंट फाइव सिक्स टू आया। अब दोनों झगड़ रहे थे कि तेरा सही है कि मेरा सही है, और तीसरा बंदा तो टेंशन में आ गया देख के, क्योंकि उसकी म्यू की वैल्यू आई थी टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड फोर्टी। अब यहाँ पर ये क्या है कि दो टॉपर्स हैं, वो अपनी वैल्यूज़ को लेके लड़ रहे हैं कि तू करेक्ट है कि मैं करेक्ट, दोनों अप्रॉक्स करेक्ट है, बट इसकी वैल्यू तो देखो, मतलब आंसर वन पॉइंट फाइव के करीब आना चाहिए और इसका आंसर इतना है। तो यहाँ पर आपको पता है जैसे ग्लास होता है या एयर होता है या कोई भी केरोसिन वगैरह, उसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का एक स्टैंडर्ड वैल्यू होता है, जैसे ग्लास वगैरह होगा, क्वार्ट्ज होगा तो वन पॉइंट फाइव के आसपास होता है। तो ये कुछ रेफरेंस वैल्यूज होती है जो पता होना चाहिए। अभी जैसे वेलोसिटी ऑफ लाइट निकालने बोला तो आपको पता होना चाहिए कि वेलोसिटी ऑफ लाइट निकाल रहा हूँ मतलब three into ten raise to eight के करीब आना चाहिए, ओके। अब किसी ने निकाल दिया वेलोसिटी जो है थर्टी सिक्स थाउजेंड, बस। अब वो किलोमीटर मीटर कुछ लिखा नहीं तो पता ही नहीं क्या है। ओके, ये क्या होता है, ये मीटर पर सेकेंड होता है। तो उस हिसाब से आपको एक रेफरेंस पता होगा तो उसके आसपास करीब ये प्रैक्टिकल्स वगैरह में ज़्यादा काम आता है। तो यहाँ पर ये भी हो गया बच्चों, ये 2020 का क्वेश्चन था। अभी यहाँ पर मुझे एक लगता है कि एक क्वेश्चन और आपको सिखाना चाहिए जिसके अंदर प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल कैसे तैयार करें, वो जो है एक्सरसाइज के क्वेश्चंस में है। तो अभी ऑलरेडी मैंने पूरा देखो ये सिखाया हुआ है। एक्सरसाइज के जो क्वेश्चन है यहाँ पर है ना, मैं आपको बोलना चाहूँगा काफ़ी कम क्वेश्चन है आपके एक्सरसाइज में अगर देखा जाए तो। अगर आपके एक्सरसाइज को देखते हैं 7.1 को, तो 7.1 के अंदर बेटा सिर्फ 16 क्वेश्चन है। आप सिर्फ 16 क्वेश्चन की तैयारी करेंगे, जब चैप्टर की तैयारी हो रही है तो मैं चाहूँगा कि आप पूरे 16 के 16 क्वेश्चंस तैयार करो, ठीक है। एक्सरसाइज मिसलेनियस के कुछ क्वेश्चंस मैंने लिए हैं, पूरा कंसेप्ट मैंने समझा दिया है, बस यही चीज़ें हैं। हाँ, आप देखोगे सॉल्यूशन काफ़ी लंबा चौड़ा लिखा हुआ है हर जगह पे, सॉल्यूशन पे मत जाओ, डाइजेस्ट पे मत जाओ, ओके। मैंने जो सिखाया वो चीज़ें अपनाओ, तरीका अपनाओ और कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए कि निकालना क्या है, हम करेंगे कैसे। और यहाँ पर मैंने वेरिएंस तो निकाला बट इसका स्टैंडर्ड डिविएशन भी निकालना था, एस डी, वो भी आपको बताता हूँ, रुको। स्टैंडर्ड डिविएशन के लिए क्या करना पड़ता है बेटा मालूम है? स्टैंडर्ड डिविएशन जब भी आपको निकालना होगा ना तो इस वेरिएंस का स्क्वायर रूट निकालना, बस मैंने बताया ना वेरिएंस आ गया तो स्टैंडर्ड डिविएशन आ गया। अच्छा, ये जो रफ वर्क वगैरह ये सब रफ में करने का, लास्ट पेज पे करने का, तो ये forty root fourteen upon twenty five, fourteen का square root root fourteen upon twenty five का स्क्वायर रूट फाइव, तो ये आ गया आपका स्टैंडर्ड डेविएशन। तो ये एक रह गया था। तो ये एक क्वेश्चन ऐसा आएगा, याद रखना जो बता रहा हूँ। इससे रिलेटेड और भी जो है क्वेश्चन वेरिएंस के, स्टैंडर्ड डेविएशन के, एक्सपेक्टेड वैल्यू के, जरूर करें। इसके साथ साथ जो प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन है उसके भी क्वेश्चन जरूर करें। तो इसी के साथ यहाँ पर समराइज कर दूं कि ये जो पूरा चैप्टर है इसके अंदर 7.1 जो है, ओके, सिर्फ उतना ही आप करो। 7.1 में भी 16 ही क्वेश्चन है बच्चों, और मुझे ऐसा लगता है कि ये 5 मार्क आपके हाथ का है, जाना नहीं चाहिए। मैं पूरा का पूरा बुक आपको पढ़ा चुका हूँ। और जिन बच्चों को अभी भी ये चैप्टर टफ लग रहा है या जो शुरू करना चाहते हैं, बहुत से बच्चे कमेंट करते हैं कि सर क्या ये वन शॉट लेक्चर देख के सब कर सकते हैं। बेटा एक काम कर, मैं बोल रहा हूँ तुझे कि डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जा और मेरा पहला वीडियो जरूर देख। कौन सा है उसमें कि बेसिक कंसेप्ट, प्रोबेबिलिटी क्या होता है। प्रोबेबिलिटी मतलब बहुत से बच्चों के लिए पहाड़ लगता है, लेकिन मेरा वो लेक्चर देखने के बाद तुमको इससे सिंपल कुछ नहीं लगेगा। प्रोबेबिलिटी का पहला बेसिक लेक्चर जरूर देखो, ओके। उसके बाद ये वन शॉट लेक्चर देख लो, उसके बाद मैंने जो प्रोबेबिलिटी सिखाया हुआ है उसका जो एक्सरसाइज 7.1 का सोल्यूशन देख लो। आप अपने स्पीड से देख सकते हो, मैंने नॉर्मल स्पीड पे सिखाया, आप उसको स्पीड बढ़ा के 1.5 की स्पीड पे भी देख सकते हो। आपको जल्दी नहीं समझ में आ रहा है, फास्ट लग रहा है तो स्पीड कम करके देखो, ठीक है। अब ये हमारा हो गया। नेक्स्ट लेक्चर में मैं लेके आऊँगा बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन। इसके बाद का जो चैप्टर है वन शॉट लेक्चर्स, साथ में क्वेश्चन बैंक भी दे रहा हूँ मैं। हमारे 9 चैप्टर कंप्लीट हो गए आप आज इसके साथ ही, और लगभग 2 लाख के करीब बच्चों ने इस चैप्टर के पहले वीडियो को मेरे देखा है और बहुत अप्रिशिएट किया है। तो आप क्यों पीछे हो यार? इतना ही नहीं, वीडियोज़ को शेयर कर दो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में, किसी का भला होगा तो आपका क्या जाएगा यार, आपको दुआ ही देगा। चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Bye everyone, take care.